लीजिए सुनिए शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की लिखी कहानी, पथ निर्देश, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। जब किसी मध्यम श्रेणी के परिवार का मुखिया तपेदिक की बीमारी से मर जाता है तो अपने साथ घर वालों को भी अधमरा कर जाता है। सुलोचना के पति पतित पावन भी ठीक यही कर गए। साल डेढ़ साल बीमार रहकर बरसात के दिनों में एक दिन आधी रात को उनकी मृत्यु हो गई। सुलोचना कल पति को अंतिम प्रायश्चित कराकर उनके पास जाकर जो बैठी, सो फिर नहीं उठी। पति ने जिस तरह चुपचाप प्राण छोड़ दिए, सुलोचना भी उसी तरह चुपचाप बैठी रही। शोर मचाकर सारे मोहल्ले को उसने सिर पर नहीं उठाया। शोर मचाकर सारे मोहल्ले को उसने सिर पर नहीं उठाया। तेरह साल की कुंवारी कन्या हेमनलिनी थोड़ी देर पहले चटाई बिछाकर पास ही सो गई थी, उसे भी उसने नहीं जगाया। वो बराबर सोती रही। पिता की मृत्यु की बात जान भी न सकी। घर में कोई नौकर नहीं, नौकरानी नहीं। कुनबे गोते का तो दरकिनार, दूर के रिश्तों का कोई अपना कहलाने वाला आदमी तक पास नहीं। मोहल्ले वाली भी धीरे धीरे थक गए थे। और आज तो खासकर शाम से वर्षा शुरू हो जाने से जो कोई जागने के बहाने सोने आता था, वो भी नहीं आया। बाहर मूसलाधार वर्षा हो रही थी। भीतर सुलोचना मृत पति के सामने एकटक देखती हुई पत्थर सी बैठी थी। दूसरे दिन खबर पाकर लोग आए और मुर्दे को बाहर निकाल के अर्थी बनाकर मसान ले गए। स्त्रियाँ रीत के अनुसार गोबर का पानी छिड़क कर रोने बैठ गईं। सुलोचना के पास संपत्ति के नाम सिर्फ़ एक छोटा सा आम का बगीचा बच रहा था। मोहल्ले वालों की मदद से उसे ही सौ रुपये में बेचकर यथा समय विधवा ने अपने पति की तेरही वगैरह कराई और फिर चुपचाप अपने घर बैठ रही। लड़की ने पूछा, क्या होगा माँ अब? माँ ने जवाब दिया, डर क्या है बेटी, भगवान तो हैं। तेरही करने के बाद जो कुछ बचा था, उससे एक महीना तो किसी कदर बीत गया। उसके बाद कोई चारा न देख, वो एक दिन सवेरा होने से पहले ही घर में ताला लगा के लड़की का हाथ पकड़कर रास्ते पर आ खड़ी हुई। लड़की ने पूछा, कहाँ जाओगी माँ? माँ ने कहा, कलकत्ते, तेरे भैया के घर। मेरे भैया कौन है माँ? कभी तो तुमने उनका ज़िक्र नहीं किया। माँ ने जरा ठहर कर कहा, अब तक मैं उसे भूली हुई थी बिटिया। हेम बहुत ही बुद्धिमती लड़की है। वो ठिठक कर खड़ी हो गई, बोली, नहीं माँ, दूसरे के घर जाने की ज़रूरत नहीं। अपने घर रहकर मेहनत मजूरी करके रूखी सूखी खा लेना अच्छा पर दूसरे के घर जाना अच्छा नहीं। माँ, मैं घर छोड़कर नहीं जाऊँगी। सुलोचना ने अकुलाकर कहा, खड़ी मत हो हेम, दिन निकल आवेगा।
चलते हुए कहा, उन्होंने तुझे इतना पढ़ाया लिखाया है, उस सबको तू पानी में मत डाल। तू मुझसे क्या कहेगी हेम? इतना तो मैं भी जानती हूँ कि घर में रहकर महतारी बिटिया किसी न किसी तरह दिन काट लेंगी, मगर तेरा ब्याह कैसे कर सकूँगी? हेम ने कहा, ना सही ब्याह। जात बिरादरी वाले क्या कहेंगे? जात से निकाल न देंगे। हेम ने कहा, जात का क्या करना है माँ? हम दोनों माँ बेटी रहेंगी, मेहनत मजदूरी करके पेट भर लेंगी। हमारी जात रहे तो क्या और ना रहे तो क्या? दुनिया में और भी बहुतेरी जातें हैं, लड़की का ब्याह न करने से उनकी तो जात नहीं जाती, हम भी उन्हीं की तरह रहेंगी। लड़की की बात सुनकर इतने दुख में भी सुलोचना को हँसी आ गई। बोली, उस हालत में भी गाँव छोड़ना पड़ेगा। जात जाने पर कोई घर में झाड़ू देने को भी न बुलाएगा। हेम ने फिर कोई जवाब नहीं दिया। बहुत सी दुखपूर्ण स्मृतियाँ यकायक जाग उठीं। किसी तरह उन्हें हटाकर वो चुपचाप रास्ता तय करने लगी। जो रास्ता किनारे किनारे गाँव के भीतर से घूमता हुआ श्रीरामपुर स्टेशन को गया था, उसी रास्ते से डेढ़ दो कोस चलने के बाद सिद्धेश्वरी का मंदिर पड़ा। वहाँ ठहरकर दोनों ने भक्तिपूर्वक देवी के दर्शन किए। मंदिर से निकलकर हेम ने कहा, माँ, दिन निकल आया, अब मुझे चलने में शर्म लगती है। सुलोचना खुद भी रास्ते में इस तरह चलने की आदि नहीं थी, उसे भी शर्म मालूम हो रही थी। एक वृद्धा गंगा नहाने जा रही थी, उससे पूछा, माँ जी, श्रीरामपुर स्टेशन का यही रास्ता है ना? वृद्धा ने कुछ देर इनकी ओर गौर से देखकर कहा, तुम कहाँ से आ रही हो बेटी? सुलोचना ने उसकी बात का कोई जवाब न देकर फिर पूछा, स्टेशन जाने का और कोई रास्ता नहीं है माँ जी? मंदिर के सामने एक पतली सी गली है जो सीधी रेल लाइन तक गई है। वृद्धा ने उसी गली की ओर इशारा करके कहा, ये गली ब्राह्मणों के घर के सामने से सीधी रेल तक गई है। इस गली से चली जाओ, रेल की पटरी के बगल से सीधी बाईं ओर चली जाना, स्टेशन पहुँच जाओगी। जाओ बिटिया, कुछ डर नहीं है, कोई कुछ नहीं कहेगा। सुलोचना किसी तरह दुविधा में न पड़कर लड़की का हाथ पकड़े उस गली में चल दी। आमहर्स्ट स्ट्रीट पर गुणेंद्र का आलीशान मकान लगभग खाली ही पड़ा था। तिमंजिले पर एक कमरे में वो सोता है और एक में पढ़ता लिखता है। बाकी ऊपर नीचे के सब कमरे खाली पड़े हैं। नीचे की एक कोठरी में रसोईया रहता है और दो में नौकर और दरबान। गुणेंद्र के पिता लोहे का काम करते थे। मरने से पहले वे इतना रुपया छोड़ गए हैं कि उनकी एक छोड़ दस संतानें होती तो भी किसी को रोजगार करने की जरूरत न होती। वे रुपए तथा पिता का लोहे का कारोबार बेचकर जो रुपए आए थे, सब बैंक में जमा करके गुणेंद्र निश्चित होकर वकालत करता था। दिन के दस बजे थे, अब तक वो बैठा किताब ही पढ़ रहा था। नौकर ने आकर कहा, बाबूजी नहाने का समय हो गया है।
आता हूँ, कहकर वो फिर पढ़ने लगा। नौकर थोड़ी देर बाद फिर आया और बोला, बाबूजी दो स्त्रियाँ आई हैं, आपसे मुलाकात करना चाहती हैं। गुणेंद्र को बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने किताब पर से निगाह उठाकर पूछा, मुझसे? जी हाँ बाबूजी, आपसे। आपकी बात पूरी भी न हो पाई थी कि सुलोचना कमरे में आ पहुँची। गुणेंद्र किताब बंद करके खड़ा हो गया। सुलोचना ने नौकर की तरफ़ देखकर कहा, तू जा अपना काम कर। नौकर के चले जाने पर सुलोचना ने कहा, गुनी, तुम्हारे बाबूजी कहाँ हैं बेटा? गुणेंद्र अवाक होकर देखने लगा, कुछ जवाब न दे सका। सुलोचना ने जरा हंसकर कहा, चेहरा देखकर अब मुझे नहीं पहचान सकते बेटा। करीब बारह वर्ष पहले तुम्हारे इस बगल वाले मकान में हम लोग रहते थे। जिस साल तुम्हारा जनेऊ हुआ था, उसी साल हम लोग देश चले गए थे। तुम्हारे बाबूजी क्या दुकान गए हैं? गुणेंद्र ने कहा, बाबूजी को मरे तो आज तीन साल हो गए। अरे, उनका इंतकाल हो गया। और तुम्हारी बुआ जी? वे भी नहीं रही। बाबूजी से पहले ही चल दी थी। सुलोचना ने एक गहरी सांस लेकर कहा, बस, एक मैं ही रह गई और तो सब चल दिए। जब तुम्हारी माँ मरी थी, तब तुम सात बरस के थे। उसके बाद जनेऊ होने तक मैंने ही तुम्हें पाला था। क्यों गुनी? तुम अपनी मौसी को बिल्कुल भूल गए? गुणेंद्र ने उसी वक्त ज़मीन से सिर लगाकर प्रणाम किया। पैरों की धूल लेकर माथे से लगाई और फिर कहा, मौसी जी तुम हो? सुलोचना ने हाथ बढ़ाकर उसकी ठोड़ी छुई, फिर अपनी उंगलियाँ चूम कर कहा, हाँ बेटा, मैं तुम्हारी वही मौसी हूँ। गुणेंद्र ने एक चौकी खिसकाते हुए कहा, बैठ जाओ मौसी जी। सुलोचना ने मुस्कुराकर कहा, जब तुम्हारे आश्रय में आई हूँ तो बैठूँगी तो ज़रूर ही। क्यों बेटा, तुमने क्या अभी तक ब्याह नहीं किया? अब की बार गुणेंद्र हंस पड़ा, बोला, अभी समय कहाँ हुआ है? सुलोचना ने कहा, अब हो जाएगा, घर में कोई स्त्री नहीं है। नहीं, रसोई कौन बनाता है? रसोईया है। सुलोचना ने कहा, रसोईया की अब ज़रूरत नहीं, अब से मैं ही बनाया करूँगी। अच्छा ये सब पीछे होता रहेगा, मुझे और भी दो चार बातें कहनी है सो कह लूँ। हेम के बाबूजी का जब यहाँ से काम छूटा तो हम लोग देश चले गए थे। पास में कुछ रुपए थे और देश में थोड़ी सी जमीन जायदाद भी थी। इतने से मजे में गुजर हो जाया करती थी। उसके बाद पिछले साल उन्हें तपेदिक हो गया। इलाज कराने में, हवा बदलने के लिए पहाड़ पर जाने में जो कुछ पास पल्ले था सब स्वाहा हो गया और आखिरकार उन्हें बचा भी न सकी।
महीना भर हुआ उनका इंतकाल हो गया। अब तुम्हारा ही भरोसा है बेटा, पेट भरने को रोटी देनी होगी, बस यही प्रार्थना है। उसकी आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। गुणेंद्र की भी आंखें डबडबा आईं। उसने कातर स्वर से कहा, लड़का मां को खाने पहनने को भी न देगा? तुम क्या ऐसी धारणा लेकर आई हो मौसी? सुलोचना ने आंचल से आंसू पोंछते हुए कहा, नहीं बेटा, ऐसा सोचती तो शायद इतने दुख में भी यहां ना आती। तुम्हें इतना सा देख गई थी। आज बारह वर्ष बाद मुसीबत के दिनों में तुम्हारी याद आते ही बिना किसी संकोच के यहां चली आई। इसके सिवा और भी एक बात है। मेरी लड़की हेम नलिनी तुम्हारी बहन ही समझो, मुझसे भी ज्यादा अनाथ है। ब्याह की उम्र हो गई, पर अभी तक उसके हाथ पीले न करा सकी। उसके लिए भी तुम्हें ही प्रयत्न करना होगा। गुणेंद्र ने कहा, उसे साथ लेती क्यों नहीं आई मां? सुलोचना ने कहा, उसे भी लाई हूं। वो बड़ी अभिमानिनी है, कहीं ये सब बातें सुन न ले, इसलिए उसे नीचे छोड़कर मैं अकेली ही ऊपर आई हूं। गुणेंद्र ने व्यस्त होकर जोर से नौकर को पुकार कर कहा, नंदा, नीचे हेम बैठी है, जा जल्दी ऊपर ले वाला। सुलोचना ने कहा, उसे पार करने में तुम्हारा जो खर्च होगा उससे मैं कभी उऋण नहीं। गुणेंद्र ने बीच ही में टोक कर कहा, ऐसा कहोगी मां तो मैं उठकर बाहर चला जाऊंगा, फिर तुम जो जी में आवे कहती रहना। और अगर मैं मां के मरने के बाद तुमने जो मुझे पाल पोस कर बड़ा किया था उस ऋण की सब बातें कहने लगूं तो तुम्हें भी मारे शर्म के बाहर उठ जाना पड़ेगा। मैं कह देता हूं, इससे यही अच्छा है कि उन बातों का जिक्र ही न किया जाए। तुम भी चुप रहो, मैं भी कुछ नहीं कहूंगा। सुलोचना ने हंसते हुए कहा, अच्छी बात है, जाने दो। हाँ, अब हेम आ रही है, उसके सामने कह नहीं सकूंगी। एक बात और कहनी है सो कह लूं। तुम ये ना समझना कि मां हूं इसलिए कह रही हूं। हेम आती ही है, तुम खुद देख लेना। तुम्हारी बहन रूप गुण स्वभाव में किसी भी आदमी के लिए अयोग्य न होगी। उसके बाप ने उसे काफी पढ़ाया लिखाया है। आखिरी कई साल तो उन्हें इसके सिवा कोई काम ही न था। मैं कहती हूं, हेम जिस घर में जाएगी उस घर में उजाले का ही काम करेगी। ओ हेम, इधर आ बेटा, ये तेरे गुणी भैया हैं, इन्हें प्रणाम कर। हेम ने कमरे में घुसकर घुटने टेक कर प्रणाम किया और नीचा सिर किए खड़ी हो गई। उसके पथ श्रम से थके हुए चेहरे की ओर देखकर गुणेंद्र किंकर्तव्य विमूढ़ होकर खड़ा रहा। सुलोचना ने शायद इस बात को लक्ष्य करके ही कहा, गुणी, हेम को तुम्हारे ही हाथ सौंप देती अगर देशाचार कोई रुकावट न डालता। मेरे मरने पर हेम को दस दिन का सूतक लगेगा, तुम्हें भी तीन दिन मानना पड़ेगा। इसी से धर्म से ये तुम्हारी बहन होती है।
गुणेंद्र ने अपने को संभालते हुए हेम से कहा, हेम, सुन लिया तुमने? हम दोनों की एक माँ है। माँ के घर में जैसा मैं हूँ, वैसे ही तुम। चलो तुम्हारे खाने पीने का इंतज़ाम कर दूँ। सुलोचना सहसा कह उठी, गुणी तुम्हारे गले में जनेऊ नहीं देखता? गुणेंद्र ने अपने गले की तरफ़ देखकर हँसते हुए कहा, हम ब्रह्म समाजी जो हो गए हैं। ब्रह्म समाजी? छी बेटा, ये काम तो तुमने अच्छा नहीं किया। खैर, कोई बात नहीं, प्रायश्चित करके जनेऊ ले लेना। गुणेंद्र ने कहा, ये तो बाबूजी ही कर गए हैं, मैंने नहीं किया। मगर इसके लिए प्रायश्चित करने की मैं कोई जरूरत नहीं समझता। ब्राह्म मत भी बुरा नहीं है। सुलोचना को भीतर ही भीतर गहरी चोट पहुँची। वो बैठ गई। थोड़ी देर बाद एक गहरी सांस लेकर बोली, मालूम नहीं क्यों लोगों को ऐसी ऊटपटांग बातें सूझा करती हैं। गुणेंद्र ने हंसकर कहा, ऊटपटांग बातों की चर्चा फिर होती रहेगी माँ, अभी तुम रसोई में चलो। बटोही जैसे पेड़ तले खिचड़ी रांधकर मिट्टी की हड़िया फेंक कर चला जाता है और पीछे की ओर मुड़कर देखता भी नहीं कि वो फूटी या बची। ठीक उसी तरह संसार में निन्यानवे फ़ीसदी लोग सरस्वती से अपना काम निकालकर उन्हें लक्ष्मी के राजपथ के पीछे निर्मम होकर फेंक देते हैं। एक बार फूटी निगाह से देखते भी नहीं कि वे बची या मरे, परंतु गुणेंद्र उनमें से नहीं है। उसकी गिनती एक फीसदी में की जा सकती है। उसने शुरू से ही सरस्वती की जैसी श्रद्धा की थी, वकील होने के बाद भी वो उसी तरह करता रहा। उसका लाइब्रेरी रूम पुस्तकों से भरा हुआ था। उसी घर में हेमनलिनी को आश्रय मिला। गुणेंद्र अपनी किसी भी चीज़ को सिलसिलेवार रखने का आदि न था, इसलिए उसकी जो पुस्तक एक बार अलमारी से निकल आती, वो अपने स्थान पर फिर जल्दी न जाती थी। टेबल, कुर्सी और अंत में गलीचे पर पड़ी पड़ी कभी किसी दिन नंदा की सहायता से अलमारी में चली भी जाती तो फिर जरूरत पड़ने पर उसे ढूंढ निकालना कोई आसान काम न था। उसके पास शायद पुस्तकों की एक सूची भी थी, मगर उसे काम में लाने का कोई उपाय नहीं था। हेम ने इस विश्रृंखलता को दो चार दिन के अंदर ही ठीक कर दिया। एक दिन वो अलमारी को खाली करके सब पुस्तकें नीचे रख रही थी। इतने में गुणेंद्र आ गया। उसे देखकर हेम ने कहा, गुणी भैया, उन किताबों की इस अलमारी में और इनको उस अलमारी में रख दूँ तो सहूलियत होगी। गुणेंद्र ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या सहूलियत होगी? हेम ने कहा, वाह, सहूलियत क्यों ना होगी? देखो ना, ये किताबें यहाँ रखने से कैसी। गुणेंद्र बीच ही में बोल उठा, हाँ हाँ, देख तो रहा हूँ, बड़ी सहूलियत होगी। हेम एक चौकी पर रूठ कर बैठ गई, बोली, तो रहने दो, जाओ, मैं नहीं रखती। अच्छा करो, तो भी तुम्हें बुरा लगता है। गुणेंद्र एक किताब उठाकर मुस्कुराता हुआ बाहर चला गया। हेम दिन रात इसी कमरे में रहती थी, इसलिए गुणेंद्र अब अपने सोने के कमरे में ही बैठकर पढ़ता लिखता था। रविवार के दिन दोपहर को हेम ने बाहर से आवाज दी, गुणी भैया भीतर आऊँ? गुणेंद्र ने भीतर से ही कहा, आओ।
हेम ने कमरे में घुसते ही कहा, तुम हर वक्त इस सोने के कमरे में बैठकर ही क्यों पढ़ा करते हो? इसमें हर्ज ही क्या है? इस घर में विद्या कम थोड़े ही आएगी। लाइब्रेरी वाले कमरे में पढ़ने से कौन सी घट गई थी? गुणेंद्र ने कहा, घटी तो ना थी, मगर कच्ची ज़रूर हो गई थी। इस कमरे में उसे पक्की कर रहा हूँ। हेम पहले तो हंस पड़ी, फिर बात समझ में न आने के कारण गंभीर होकर बोली, तुम्हारी सब बातें ऐसी ही होती हैं, कोई भी बात तुम सीधी तरह से नहीं करते। गुणेंद्र मुस्कुराने लगा, उसने कोई जवाब नहीं दिया। हेम ने कहा, पर मैं सब समझती हूँ, उस कमरे में मैं रहती हूँ, इसलिए तुम वहाँ नहीं पढ़ते, तुम मुझसे शर्माते हो, मगर मैं तुमसे जरा भी शर्म नहीं करती। गुणेंद्र ने पूछा, क्यों नहीं करती? करना चाहिए। हेम ने सामने लटकती हुई लटों को पीछे की ओर हटाते हुए कहा, तुमसे मैं शर्म क्यों करूँ? तुम क्या कोई गैर हो? ये नहीं होगा भैया, चलो तुम उस कमरे में। और ये कहती हुई वो किताबें उठाकर चल दी। गुणेंद्र एक दिन हेम के रोज के पहनने के लिए हार, कड़े चूड़ियाँ आदि खरीद लाया था। सुलोचना ने देखकर कहा, क्यों बेटा, ये सब क्यों लाया? गुणेंद्र ने कहा, इतने से क्या होगा माँ, अभी तो बहुत चाहिए, लड़की खाली हाथ थोड़ी ही पार होगी। सुलोचना आगे कुछ न कह सकी, परंतु उसका मन भीतर से उद्विग्न हो उठा। इन दोनों ने इतनी जल्दी किस तरह एक दूसरे को अपना लिया, इस बात को वो बराबर सोचने लगी। एक दिन उसने गुणेंद्र को बुलाकर कहा, अगले अगहन में हेम का ब्याह कर देना है बेटा, जैसे बने इस काम को करना ही है, लड़की बड़ी हो गई है। गुणेंद्र ने कहा, इसके लिए निश्चिंत रहो, मगर अच्छा लड़का भी तो देखना होगा, हाथ पैर बांधकर कुएँ में तो नहीं पटका जा सकता। सुलोचना ने एक गहरी सांस लेकर कहा, अच्छा बुरा उसका नसीब है, हमारा काम हम करेंगे, उसके बाद भगवान के हाथ है। सो तो ठीक है, कहता हुआ वो चला गया। उसकी आँखों के सामने से एक काली छाया सी निकल गई। सुलोचना ने उसे देखा और वो एक लंबी उसास भरकर अपने काम से चली गई। मन ही मन बोली, नहीं, ये अच्छा नहीं हो रहा, जितनी जल्दी हो सके हेम का ब्याह कर देना ही ठीक है। कई दिन बाद हेम ने कमरे में घुसते ही कहा, अभी तक पड़े ही हुए हो, कपड़े नहीं पहने, चलोगे नहीं, उठो जल्दी। गुणेंद्र बिस्तर पर पड़ा हुआ चुपचाप हेम की तरफ़ देखता रहा। हेम ने अलमारी के पास जाकर खट से अलमारी खोली और मुट्ठी भर नोट और रुपए निकालकर आंचल में बाँध लिए। फिर चाबी बंद करके पास आकर कहा, तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ गुणी भैया, अब देरी मत करो, उठो, दुकान बंद हो जाएगी। गुणेंद्र ने उसकी पोशाक देखकर कुछ कुछ अनुमान कर लिया था, फिर भी पूछा, कहाँ चलना होगा? हेम ने अकलाकर कहा, वाह, घंटे भर पहले गाड़ी तैयार करने को कह दिया है, अब पूछते हो कि कहाँ चलना होगा? गुणेंद्र ने कहा, इससे कोचवान को मालूम हो सकता है कि कहाँ जाना है, मैं तो कोचवान नहीं हूँ, मैं कैसे जानूं? हेम ने हंसकर कहा, तुम कोचवान क्यों होने लगे भैया, चलो जल्दी, दुकान बंद हो जाएगी।
कौन सी दुकान? किताबों की दुकान। तुमसे मानदा ने नहीं कहा? मैंने उससे कहला दिया था जो। हाल में बहुत सी अच्छी अच्छी किताबें निकली हैं, मैंने एक लिस्ट तैयार कर ली है। उसके हाथ में एक कागज़ देखकर गुणेंद्र ने हाथ बढ़ाते हुए कहा, देखूँ लिस्ट? नहीं, लिस्ट देखोगे तो तुम खरीदने नहीं दोगे। तो फिर छुपाकर खरीदने पर भी पढ़ने ना दूँगा। हेम ने थोड़ी देर चुप रहकर कहा अच्छा चलो गाड़ी में दिखाऊँगी। शाम के वक्त दोनों गाड़ी भर किताबें खरीदकर घर लौटे। सुलोचना ने देखकर कहा, इतनी किताबों का क्या होगा री? गुणेंद्र ने कहा, मालूम नहीं माँ, ये सब हेम की किताबें हैं। फिजूल अंट संट किताबें खरीदकर रुपए बर्बाद कराई है। सुलोचना ने कहा, तुमने दिए क्यों भैया? गुणेंद्र ने कहा, मैं क्यों देने लगा? चाबी उसके पास रहती है, उसने अपने हाथ से रुपए निकाले, गाड़ी तैयार करने को कह दिया और खुद जाकर खरीद लाई। मैं तो सिर्फ़ साथ गया था। हेम ने बहुत सी पुस्तकें नंदा के द्वारा मानदा को भेज दी और कुछ खुद उठाकर ऊपर ले गई। सुलोचना ने गुणेंद्र से कहा, बेटा, इतना सिर चढ़ाना अच्छा नहीं, जाने कहाँ किसके हाथ पड़ेगी, तकलीफ़ पाएगी। गुणेंद्र ने ऊपर लाइब्रेरी रूम में जाकर देखा कि हेम बत्ती के पास बैठी पुस्तकों के पीछे गोंद से नंबर की चिटें चिपका रही है। कहा, माँ ने कहा है तुम्हें इतना सिर चढ़ाना ठीक नहीं, जाने कहाँ किसके हाथ पड़ोगी, तब तकलीफ़ उठाओगी। हेम ने मुँह फेर कर गुस्से में आकर कहा, क्यों तकलीफ़ उठाऊँगी? मुझे किसी गरीब दुखी घर में दोगे तो मैं दूसरे ही दिन भाग आऊँगी। गुणेंद्र ने हंसकर कहा, अच्छी बात है। हेम ने आगे कुछ जवाब नहीं दिया, वो अपना काम करने लगी। गुणेंद्र कुछ देर तक चुपचाप उसकी ओर देखता रहा और फिर एक बिल्कुल छोटी सांस को दबाकर अपने कमरे में चला गया। दुर्गा पूजा खत्म हो गई। दशहरे के दिन गाड़ी में बैठकर हेम देवमूर्ति का जल विसर्जन देखने गई और घर आकर माँ को प्रणाम करके ऊपर चली गई। ऊपर खुली छत पर चांदनी रात में गुणेंद्र अकेला टहल रहा था। हेम ने सामने जाकर पैर छूकर उसे प्रणाम किया और पैरों की धूल सिर पर लगाकर खड़ी हो गई। गुणेंद्र कुछ बोला नहीं, एकटक उसके मुँह की ओर देखने लगा। इससे हेम कुछ शर्मा सी गई। फिर भी उसी वक्त बोली, मुझे आशीष नहीं दी गुड़ी भैया। गुणेंद्र की नींद सी टूट गई। वो जल्दी से कह उठा, दी क्यों नहीं? कहाँ दी? मन ही मन दी है। हेम ने हँसी को दबाकर कहा अच्छा क्या आशीष दी मुझे बता? गुणेंद्र मुसीबत में पड़ गया। अंत में गंभीर होकर बोला, आशीष देकर कहना नहीं चाहिए, नहीं तो उसका फल मारा जाता है। हेम ने कहा अच्छा जाने दो, तुमने माँ को प्रणाम किया? सो तो रोज ही करता हूँ। हेम ने अकला कर कहा, नहीं नहीं, सो नहीं होगा, आज दशहरा है, दशहरे को प्रणाम नहीं करोगे, जल्दी जाओ नहीं तो मन में दुखी होंगी। गुणेंद्र नीचे उतर गया।
लगभग आधा कार्तिक बीता होगा कि एक दिन हेम ने अचानक कमरे में घुसकर कहा, तुम लोगों के लिए क्या और कोई बातचीत का विषय ही नहीं है? और कोई काम ही नहीं है? आखिर मैंने तुम्हारा बिगाड़ा क्या है? ये कहती हुई वो रोने लगी। गुणेंद्र भौचक सा रह गया, बोला, क्या हुआ हेम? हेम ने रोते रोते ही कहा, जैसे कुछ जानते ही ना हो। क्या हुआ है हेम? माँ कह रही थी, शांतिपुर में या जाने कहा, सब कुछ ठीक ठाक हो गया है। और मैं अगर ब्याह न करूँ तो क्या तुम लोग जबरदस्ती मेरे हाथ पैर बांधकर बहा दे सकते हो? गुणेंद्र अब समझा और हंसता हुआ बोला अच्छा ये बात है, बड़ी हो चुकी हो, तुम्हारा ब्याह नहीं किया जाएगा। नहीं नहीं, ब्याह ना होगा तो बिरादरी वाले जात से निकाल न देंगे। तुमने भी तो ब्याह न किया, तुमको क्यों नहीं निकाल देते? गुणेंद्र ने कहा, हम लोगों की बात दूसरी है, हम ब्रह्म समाजी जो हैं, मगर तुम्हारे यहाँ तो लड़की का ठीक वक्त पर ब्याह न करो तो बिरादरी से छेक दिया जाता है इसलिए। हेम ने आँखें पहुँचते हुए कहा, तुम ही लोग अच्छे हो, तुम्हारे समाज में आदमियत है, इसी से तुम लोग आदमी को इस तरह बांधकर नहीं मारते। मैं इस घर को छोड़कर हरगिज न जाऊँगी, तुम चाहे जितना षड्यंत्र क्यों न रचो। गुणेंद्र ने उसे शांत करने के अभिप्राय से बहुत मुलामियत के साथ कहा, वो भी खूब बड़ा घर है, देखने में भी वे बहुत अच्छे हैं, विद्वान हैं, बुद्धिमान हैं, बड़े आदमी हैं, वहाँ तुम्हें किसी तरह की तकलीफ न होगी। हेम जरा भी शांत न हुई, फुर्ती से सामने की लटें हटाती हुई बोली, सो नहीं होगा, किसी तरह न होगा, तुमसे मैं कहे देती हूँ। मुझे अगर तुम बोझ समझते हो तो खाने पहनने को मत दो, मैं बिना खाए पिए ही किताबों वाले कमरे में रहूँगी, कुछ भी नहीं मांगूँगी। गुणेंद्र ने हंसने की कोशिश करते हुए कहा, वहाँ भी तुम्हें किताबों वाला कमरा मिल जाएगा, ना मिले तो तुम्हारा ये कमरा मैं वहाँ उठाकर पहुँचा आऊँगा। हेम ने उसकी बात सुनी तक नहीं, रोते हुए कहा, तुम्हें कुछ भी नहीं करना होगा गुणी भैया, कुछ भी नहीं। इसी अघन में ना, इसी एक महीने के बाद ही तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ गुणी भैया, तुम इस संबंध को तोड़ दो। उसका रोना देखकर गुणेंद्र की आँखों में भी आँसू आ गए। उसने किसी तरह अपने को संभाल कर कहा, ये कैसे होगा हेम? अब नहीं हो सकता। बातचीत सब पक्की हो चुकी है। बातचीत क्या होती है, पत्थर? तुमने संबंध ठीक किया है, तुम चाहो तो उसे तोड़ सकते हो। मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ गुड़ी भैया, मेरी इस बात को मानो। सुलोचना को कुछ शक हो गया था। वो उसके पीछे पीछे ऊपर चली आई थी। कमरे में आकर गुस्से में बोली, ये क्या हो रहा है हेम? पागलों की तरह क्या बकती है? संबंध पक्का हो जाने पर कहीं टूटता है? तेरे भाग्य अच्छे हैं जो ऐसा भाई मिला, ऐसा अच्छा घर मिला है, उसे तू कहती है तोड़ दे। हिंदू घराने की लड़की होकर क्या क्रिस्तानों जैसी कुंवारी धींगरी बनी रहेगी? चल, नीचे चल। हेम चली गई। सुलोचना ने गुणेंद्र की तरफ़ देखकर कहा, ये सब दिन रात किताबें पढ़ते रहने का फल है। चौबीसों घंटे नाटक उपन्यास पढ़ते रहने से ऐसी ही ऊटपटांग बातें सूझती हैं। अगहन में जैसे बने इसे पार कर ही देना है।
गुणेंद्र चुपचाप बैठा रहा। सुलोचना और कुछ देर खड़ी रहकर धीरे धीरे नीचे चली गई। दो दिन बाद कचहरी से लौटकर वो किसी किताब के लिए लाइब्रेरी रूम में घुसा ही था कि हेम ने भीतर से कहा, भीतर मत आना गुड़ी भैया, मैं खा रही हूँ। गुड़ी ठिठक कर खड़ा हो गया। बोला, खाओ ना, मेरे भीतर आने से ही क्या तुम्हारा खाना बिगड़ जाएगा? हेम ने कहा, सारे घर में गलीचा बिछा हुआ जो है। गुणेंद्र ने कहा, तुम्हारी नौकरानी मानदा जब आती है, तब तुम्हारा खाना नहीं बिगड़ता, जात नहीं जाती, मैं क्या उससे भी गया बीता हूँ? हेम अप्रतिभ हो गई, हंसकर बोली अच्छा आ जाओ, मैं खा चुकी। कहते हुए उसने थाली सरकाकर टेबल के नीचे कर दी। नहीं नहीं, तुम खाओ, मैं कपड़े बदल कर आता हूँ। कहता हुआ गुणेंद्र जल्दी से चला गया। उसकी छाती के भीतर मानो आग सी लग गई। दूसरे दिन दस बजे गुणेंद्र ज्यों ही खाकर उठा, त्यों ही हेम कहीं से दौड़कर आ गई और गुणेंद्र की थाली में खाने बैठ गई। महाराज से बोली, महाराज, मुझे इसी थाली में परोस दो। महाराज दंग रह गया। बोला, इसमें तो अभी बाबूजी खा गए हैं। हेम ने कहा, हाँ हाँ मालूम है, तुम दो ना। बगल के कमरे में सुलोचना बैठी थी। सुनकर तुरंत आई और बोली, ये क्या करती है हेम? ये तो गुड़ी की जूठी थाली है। जा, धोती बदलकर गंगा जल छिड़का। हेम ने जूठी थाली में जो अवशेष भोजन था, उसमें से एक गस्सा मुँह में देते हुए कहा, महाराज परोसते क्यों नहीं? गुड़ी भैया की जूठी थाली में खाने की योग्यता संसार में कितने आदमियों में है? तकदीर चाहिए, तब इस थाली में खाने को मिलता है। सुलोचना दंग होकर लड़की के मुँह की ओर देखती रह गई। महाराज और भी दाल भात, साग, तरकारी आदि लाकर थाली में परोस गया। गुणेंद्र बरंडे की एक तरफ़ बैठकर मुँह हाथ धो रहा था, उसने सब सुना। शाम के बाद उसने कहा, आज हेम की जात गई। हेम नई किताब हाथ में लिए पढ़ने में तल्लीन थी। मुँह बिना उठाए ही बोली, किसने कहा तुमसे? कोई भी कहे, गई तो सही। हेम ने मुँह उठाकर कहा, हरगिज नहीं, तुम्हारी थाली में खाने से किसी की जात नहीं जा सकती। जिन लोगों ने जात बनाई है, उनकी भी नहीं। गुणेंद्र बगल की कुर्सी को खींचकर बैठ गया, बोला, कुछ भी हो, मगर तुमने ये काम अच्छा नहीं किया। जिसकी जो जात है, उसे उसको मानकर चलना चाहिए। इसके सिवा इससे माँ को दुख जो होता है। हेम कुछ देर चुप रहकर एकाएक कह उठी, मानो तुम सबसे नीच हो, सबसे छोटे हो, इसे तुम सह सकते हो, पर मुझसे नहीं सहा जाता। तुम्हारी थाली में बैठकर खाने से माँ को दुख होता है माना, पर ना खाने से माँ से भी जो बड़े हैं, उन्हें दुख होता है। अच्छा अभी तुम जाओ, अब मुझसे बका नहीं जाता, पढ़ूँगी। ये कहती हुई वो खुली किताब पर झुक पड़ी और पढ़ने लगी।
गुणेंद्र कुछ देर चुपचाप बैठा रहा, फिर धीरे से उठकर चला गया। उसकी आंखों के ऊपर से मानो एक काला पर्दा यकायक हट गया। अगहन के अंत में नवद्वीप के एक रईस के घर हेम का ब्याह हो गया। वो दूर से गुड़ी भैया को प्रणाम करके पति का घर संभालने चली गई। वहां उसके सास ससुर ननद कोई नहीं, घर में सिर्फ एक बूढ़ी दादी है और एक अविवाहित देवर कलकत्ते के किसी कॉलेज में पढ़ता है। किशोरी बाबू की उम्र छत्तीस के लगभग होगी। पहली स्त्री के मर जाने पर वे बहुत दिनों से बड़ी उम्र की लड़की की तलाश में थे। इसी से बिना देखे ही उन्होंने हेम को पसंद कर लिया। ब्याह होने के बाद वे सुलोचना को भी अपने यहां बुलाने के लिए लिखा पढ़ी करने लगे और पीछे पड़ गए। सुलोचना भी राजी हो गई। उसकी इच्छा थी वो नवद्वीप में रहकर पुण्य उपार्जन करे, परंतु हेम ने लिखा दिया, तुम जिस घर से हो उस घर की हवा लगने से इस नवद्वीप का भी उद्धार हो सकता है। वहां रहकर भी अगर तुम पुण्य संचय न कर सकी तो बैकुंठ पहुंच जाने पर भी न कर सकोगी। भैया को छोड़कर अगर तुम यहां आओगी तो मैं खुद जाकर भैया के पास रहूंगी। अपनी लड़की को वो पहचानती थी, इसी से उसकी हिम्मत जाने की न पड़ी, मगर मन उसका वहीं नवद्वीप के आसपास रात दिन घूमने लगा। इसी तरह और भी छह महीने बीत गए। अंत में जब उससे बिल्कुल ही न रहा गया तो एक दिन किसी उत्सव के बहाने नंदा को साथ लेकर स्टीमर पर जा चढ़ी। वहां जाकर अपनी लड़की को उसने जब बहुत ही कमजोर और उदास पाया तो बड़ा दुख हुआ। कहने लगी, यहां और कोई नहीं है, शायद तेरी कोई संभाल नहीं लेता। लड़की ने हाँ ना कुछ भी जवाब न दिया। उत्सव खत्म हो गया, मगर फिर भी उसकी कलकत्ते जाने की तबीयत नहीं हुई। मौका ढंग देखकर हेम ने एक दिन कहा, मां कितने दिन रहोगी दामाद के घर? लोग निंदा नहीं करेंगे। सुलोचना ने गुस्सा होकर कहा, साफ कहती क्यों नहीं कि तुझे मैं भारी पड़ गई हूं? अरे ये तो फिर भी अपनी लड़की का घर है, वहां कौन सा अपना घर है जो लौट जाऊं, बता। हेम कुछ देर आवाक हो यों ही मां के मुंह की ओर देखती रही, फिर बोली, तुम्हारा कोई दोष नहीं मां, ये हम औरतों का स्वाभाविक धर्म ही है। हम अपने और पराये को एक ही दिन में भूल जाती हैं। दिन बीतने लगे, फिर दुर्गा पूजा आई। गुणेंद्र ने बड़ी धूमधाम के साथ पूजा की सौगात भेजी। सुलोचना हेम को अलग ले जाकर बोली, गुड़ी है तो ब्रह्म समाजी, पर जानता है सब रीत व्यवहार। सुलोचना ने सब जगह प्रचार कर दिया है कि मेरी अनुपस्थिति में लड़के ने ही अपनी बहन को सौगात भेज दी है और अब मैं मिठाई वगैरह मोहल्ले में बंटवा कर कपड़े आदि सब चीजें सबको दिखाकर पूजा देखकर कलकत्ते चली जाऊंगी। उसके जाने के बारे में हेम ने उस दिन से और कोई जिक्र ही नहीं किया। आज भी वो चुप रही। सुलोचना इस बात को समझ ही न सकी। मन ही मन कहने लगी, अगर भगवान ने कभी दिन दिखाए तो तू समझ जाएगी बेटी कि संतान को छोड़कर जाने में मां के प्राणों पर कैसी बीतती है।
परंतु पूजा खत्म होते ही सुलोचना को सख्त मलेरिया ने धर दबाया और दिनों दिन उसकी हालत खराब हो चली। महीने भर बाद एक दिन हेम ने कहा, अब तो माँ भगवान का नाम लो या जीना चाहती हो तो गुणी भैया को पुकारो। ये कहते कहते उसकी दोनों आँखें भर आईं और टप टप आँसू झरने लगे। ऊपर को दृष्टि किए वो स्थिर होकर बैठ रही। माँ ने कहा, सो ही कर बेटी, भैया को चिट्ठी लिख दे। हेम ने घर के गुमाश्ते को बुलाकर माँ को बुला लेने के लिए गुणेंद्र को चिट्ठी लिखा दी। दो दिन बाद कलकत्ते से मानदा और दरबाना पहुँचे। हेम ने आशा की थी कि भैया खुद ही आएँगे। उसने मानदा को बुलाकर पूछा, गुड़ी भैया क्यों नहीं आए रही? मानदा ने कहा, वे भी बीमार हैं। दो हफ़्ते हो गए, सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, एक न एक लगा ही रहता है। इधर कुछ कुछ बुखार भी रहने लगा है, नहीं तो वे ही आते। सुलोचना चली गई। गुणेंद्र ने दवा दारू की व्यवस्था करके नौकर नौकरानी के साथ उन्हें हवा बदलने के लिए मधुपुर भेज दिया। जाते समय सुलोचना ने कहा, बेटा गुणी, तू मेरे साथ चल, तेरी तबीयत भी ठीक नहीं है, चल दोनों जने साथ चलें। पर गुणेंद्र राज़ी न हो सका। कलकत्ते में उसे काम था, वो रह गया। मधुपुर जाकर सुलोचना को आराम पड़ने लगा और कुछ ही दिनों में वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई। नवद्वीप और कलकत्ते के लिए उसने चिट्ठियाँ लिखी। उनमें लिखा कि जरा और ठीक होते ही माघ के अंत तक मैं कलकत्ते लौट जाऊँगी। पिछले साल अघन सुदी में हेम का ब्याह हुआ था। आज फिर वही अघन सुदी दसवीं आ गई। सहसा इस बात की याद आते ही गुणेंद्र का ध्यान क्षण भर के लिए पुस्तक पर से हट गया और वो मुँह उठाकर शून्य दृष्टि से जंगले के बाहर देखने लगा। इतने में पीछे के दरवाजे से नए दरबान ने आकर कहा, बाबूजी, एक ज़रूरी तार आया है। गुणेंद्र ने मुड़कर देखा, दरबान अपनी अक्ल से डाकिया को ऊपर ले आया था। गुणेंद्र अपनी अक्ल से डाकिया को ऊपर ले आया है। डाकिया लिफाफा हाथ में देकर दस्तखत लेकर और सलाम करके चल दिया। गुणेंद्र को तार पढ़कर बड़ा आश्चर्य हुआ। हेम ने खबर दी है कि वो रवाना हो गई है। स्टीमर से उतरकर हुगली में ट्रेन पर सवार होगी। तीन चार बजे, तीन चार बजे के करीब हावड़ा स्टेशन पर गाड़ी भेज दी जाए। किस लिए आ रही है, साथ में कौन है, किशोरी बाबू भी हैं या नहीं, या वो अकेली ही है, कुछ भी समझ में न आया। घर में स्त्री कोई भी नहीं, क्योंकि सुलोचना मधुपुर में थी। इससे गुणेंद्र जरा पशुपेश में पड़ गया। पुराने कोचवान को गाड़ी लेकर स्टेशन जाने को कह दिया। शाम से कुछ पहले हेम घर आ गई। साथ में नौकरानी और कुछ ज़रूरी चीज़ बस्त थी। हेम को देखते ही गुणेंद्र ऊपर से नीचे तक कांप उठा और बोला, ये पागलों का सा वेश बनाकर क्यों आई हो हेम?
हेम ने ज़मीन पर सिर टेक कर प्रणाम किया और कहा, ऊपर चलो बताऊँगी। ऊपर जाकर स्थिरता से बैठकर उसने पूछा, माँ तो माघ मास से पहले आएँगी नहीं? गुणेंद्र ने कहा, लिखा तो ऐसा ही है तो उन्हें तब तक खबर देने की ज़रूरत नहीं। मगर देखो, आश्चर्य की बात है गुड़ी भैया, पर साल ठीक आज ही के दिन विदा हुई थी और आज ही के दिन लौट आई। गुणेंद्र की समझ में न आया। उसने पूछा तो लौट आई कैसे? हेम ने स्वाभाविक स्वर में कहा, लौट तो आई ही, वहाँ आप कैसे रह सकूँगी? क्यों? तुम क्या मेरी सफ़ेद धोती देखकर भी नहीं समझ सकते? परसों तेरही वगैरह सब क्रियाकर्म हो चुकने पर आज यहाँ चली आई। गुणेंद्र सुन्न होकर बैठ रहा। कुछ देर बाद अपने को संभाल कर बोला, कोई खबर तक तो नहीं दी? क्या हुआ था उन्हें? हेम ने कहा, पिछले बुधवार के दिन शाम को हैजा के लक्षण दिखाई दिए। उस जगह जितने किए जा सकते थे, उतने इलाज किए, मगर किसी से भी कुछ न हुआ। दूसरे रोज दस बजे दिन को उनके प्राण निकल गए। गुणेंद्र ने कुछ देर बाद आँख बचाकर आँसू पोंछ डाले और कहा, मगर माँ सुनेंगी तो बचेंगी नहीं, मर जाएँगी। जितने दिन उन्हें मालूम न हो, उतने दिन अच्छा। हेम ने कहा, क्या करोगे गुणी भैया? तुम लोग भगवान के विरुद्ध षड्यंत्र कर रहे थे। इस बात को मैं मन ही मन खूब महसूस करती थी, पर तब मेरी बात तुम लोगों ने बिल्कुल नहीं मानी। अब रोना और हाय हाय, बड़ी भूख लगी है, क्या खाऊं बताओ? लेकिन बहुत थक गई हूँ, अब मैं बना नहीं सकती। कुछ फल फलारी हो तो आज का दिन उसी से काट लूँगी। गुणेंद्र ने पूछा, सवेरे भी कुछ नहीं खाया क्या? नहीं, सुबह जल्द ही स्टीमर पर आना था। माघ के अंत में सुलोचना भी आई, मगर निरोग होकर नहीं आ सकी। और फिर घर आकर जो ये दृश्य देखा तो फिर खाट पकड़ ली। ये शोक उसकी छाती में तीर की तरह बिंध गया। इलाज और तीमारदारी की हद कर दी गई, पर कोई नतीजा नहीं निकला। एक दिन उसके हाथ पैर सूज आए तो गुणेंद्र को बड़ी चिंता हो गई। उस दिन उसने भी गुणेंद्र को अकेले में पाकर कहा, अब क्यों फिजूल कोशिश कर रहे हो बेटा? अब मुझे जरा शांति से जाने दो। गुणेंद्र ने आँसू रोकते हुए कहा, ऐसा अभी क्या हुआ है माँ, जो तुम इतनी निराश हो रही हो? सुलोचना ने कहा अच्छा तू ही बता, आशा करने के लिए अब मेरे पास क्या बचा है? गुणेंद्र सिर झुकाकर चुपचाप बैठा रहा। सुलोचना ने कहा, बेटा मैं इतनी नादान नहीं हूँ। मैंने जानबूझकर जो पाप किया है, वही भीतर ही भीतर मुझे पल पल में जलाकर भस्म किए दे रहा है। कुछ देर चुप रहकर फिर कहा, एक बात मुझे सच सच बताना गुड़ी, मैं खूब जानती हूँ कि किसी दिन तू मेरी हेम को प्यार करता था। एक बार और कोशिश करे तो क्या उसे फिर प्यार नहीं कर सकेगा?
गुणेंद्र ने सिर नीचे किए हुए ही कहा, उसे तो चिरकाल से ही प्यार करता हूँ माँ, तब भी करता था, अब भी करता हूँ। इसके लिए तुम कोई फिक्र मत करो माँ, मेरे जीते जी उसे कोई तकलीफ न होगी। सुलोचना ने कहा यह मैं जानती हूँ। अच्छा तुम दोनों के लिए मेरा अंतिम आशीर्वाद है। अगर कभी जरूरत पड़े तो उससे ये कह देना। और एक बात बेटा, यहाँ रहते हेम ने मुझे ससुराल से लिखा था, माँ जहाँ तुम हो उस घर की हवा लगने से सारे नवद्वीप का उद्धार हो सकता है। उस घर में रहते हुए भी अगर तुम पुण्य इकट्ठा न कर सकी तो बैकुंठ में भी न कर सकोगी। बेटा, मरते वक्त तू मेरे सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दे, जिससे मैं पाप मुक्त हो जाऊँ। मेरा अपराध कितना बड़ा है गुणी, मेरे सिवा इसे और कोई नहीं जानता। गुणेंद्र रोने लगा। वास्तव में वो सुलोचना को मां की तरह ही मानता और प्यार करता था। सुलोचना ने कहा, हेम से मैं कोई भी बात कहकर नहीं जा सकती। उसके चेहरे की तरफ देखते ही मेरी छाती के भीतर हाहाकार मच जाता है। लोग सौतेली मां की कहानियां कहा करते हैं, परंतु मैं सौतेली मां से भी बढ़कर उसकी दुश्मन हूं। दूसरे दिन बीमारी बहुत ज्यादा बढ़ गई। जीने की आशा बिल्कुल न रही। जब सांस लेने में कष्ट होने लगा तो उसने हेम को अपने पास बुलाया, परंतु चुंबन करने के लिए उसकी ठोड़ी पकड़ते ही वो रो पड़ी। हेम, अब विदा होती हूं बेटी। हेम मां की छाती पर सिर रखकर फूट फूट कर रोने लगी। कुछ देर बाद इशारे से उठने को कहकर मां बोली, रो मत बिटिया, सुख दुख में पंद्रह साल तुझे छाती से लगाकर बिताए हैं। आज समय आ गया, अब तेरे पिता के पास जा रही हूं। आज मेरा आनंद का दिन है। आज मैं रोती नहीं हेम, हंसती हुई ही आनंद से जाती, अगर तुझे इस तरह नष्ट न कर डालती। आज मुझसे मारे शर्म और दुख के तेरे मुंह की तरफ ताका तक नहीं जाता बेटी। हेम ने रोते हुए कहा, ऐसा तुम क्यों कह रही हो मां? मेरी तकदीर में जो था सो ही हुआ, इसमें तुम्हारे हाथ की बात क्या थी? सुलोचना ने रोकर कहा, मेरे हाथ तो मैंने अपने आप ही काट लिए हैं। तू कहती है तकदीर में जो था वो हुआ, मगर तेरी जैसी तकदीर इस देश में और किसी भी लड़की की ना थी बेटी। अगर मैं बीच में पड़कर उसमें विघ्न न डालती। मैं सब कुछ जानती हूं, इसी से तो इस दुख को रखने के लिए जगह खोज कर भी नहीं पा सकती। अनजान में जो पाप होता है उसका प्रायश्चित है, मगर जानबूझकर जो पाप किया जाता है उसे कैसे मेटा जा सकता है बिटिया। उसकी आंखों से बड़े बड़े आंसू ढुलक कर गिरने लगे। हेम ने अपने आंचल से उन्हें पोंछ दिया। थोड़ी देर बाद सुलोचना ने फिर कहा, मां पर गुस्सा मत करना बेटी, कहने से कहीं तेरा कोई अकल्याण न हो जाए, इसी से मैं नहीं कह सकी, नहीं तो आज मरते वक्त हाथ जोड़कर कहती। हेम ने जल्दी से मुंह पर हाथ रखकर रोते हुए कहा, क्या करने से तुम सुखी होगी मुझे बताओ, मैं वही करूंगी। मैंने तो कभी तुम्हारी बात नहीं टाली मां।
सुलोचना ने बड़ी मुश्किल से अपना कांपता हुआ हाथ हेम के सिर पर रखकर कहा, इसी से तो जलकर भस्म हुई जा रही हूँ हेम। मुझे जो कुछ कहना था सो मैंने गुणी से कह दिया है। जरूरत पड़ने पर वही तुझसे कहेगा। तू आज इस धोती को बदला बेटी। जिस साड़ी को पहनकर एक साल पहले तू इस खाट के पास आकर बैठा करती थी, जो गहने पहनकर दशहरे के दिन तूने मुझे प्रणाम किया था, मेरे गुणी के दिए हुए वे ही गहने कपड़े पहनकर मेरे सामने आ और घड़ी भर के लिए ही सही, मेरे अपने किए हुए पाप से मुझे मुक्ति दे। हेम चुपचाप उठ गई और मां की आज्ञा पालन करके फिर आई। मां के ओठों पर हर्ष की रेखा सी दिखाई दी। उसने अपेक्षाकृत सुस्त भाव से कहा, बेटी, इस चौंतीस वर्ष की उम्र तक जो ज्ञान मुझे किसी भी दिन नहीं हुआ था, वो ज्ञान, वो बुद्धि उस दिन एक क्षण में ही आ गई, जिस दिन मधुपुर से लौटकर पहले ही पहल तुझे देखा। लोग कहते हैं सिर पर बिजली गिरी, मालूम नहीं बेटी वो कैसी होती है, मगर उस दिन मुझे जो चोट लगी उसकी आधी चोट भी अगर बिजली गिरने से पहुंचती हो तो वो चोट मेरे दुश्मन पर भी न पड़े। मेरी सौगंध है हेम, इस पोशाक को अब तू कभी मत छोड़ना। मालूम नहीं किस पत्थर ने विधवा के लिए ऐसी पोशाक बनाई थी। आज मैं उसे शापती हूं, भगवान करे उसे भी अपनी छाती पर मेरी तरह आघात सहना पड़े। नहीं नहीं हेम, तू मुझे रोक मत बेटी, कल से फिर मैं कुछ कहने नहीं आऊंगी। आज मैं चाहती हूं कि मैं तेरे पिताजी के पास जाकर तुझे सुखी देख सकूं। फिर उनकी बोलती बंद हो गई। हेम आंचल से धीरे धीरे उनकी आंखें पोंछने लगी। बाहर जूते की आहट सुनकर हेम ने सर पर पल्ला खींच लिया। इतने में डॉक्टर साहब के साथ गुणेंद्र घर के सामने आ पहुंचा। सुलोचना ने देखते ही अकुला कर कहा, अब डॉक्टर को क्यों ले आए गुणी? वहीं से विजिट देकर उन्हें विदा कर दो और तुम मेरे पास आकर बैठ जाओ। गुणेंद्र ने कहा, आए हैं तो कम से कम एक बार देखी। नहीं बेटा नहीं, अब मुझे मत जलाओ, जाने दो उन्हें। अंग्रेज डॉक्टर ने कुछ समझा नहीं। वो भीतर आकर कुर्सी खींचकर बैठ गया और जेब से थर्मामीटर निकालने लगा। सुलोचना ने अधीर होकर कहा, इसकी बुद्धि तो देखो, इस जरा सी नली से मेरा बुखार देखेगा। जाओ गुड़ी, नंदा को भेज दो, किसी अच्छे वैद्य को बुला लाए, जो कब प्राण निकलेंगे सो मुझे बता जाए। कहला देना, दवा दारू कुछ न लाए। सुलोचना से गैस की बत्ती का प्रकाश सहा नहीं जाता था, इसलिए इस कमरे में मोमबत्ती जलाई जाती थी। शाम होते ही नौकरानी ने शमादान जलाकर टेबल पर रख दिया। सुलोचना ने कहा, आज की रात ही आखिरी रात है। आज अगर अपने मन की सच्ची साफ न कह सकी, आज भी अगर लज्जा संकोच त्याग कर मुंह और मन को एक न कर सकी, तो भगवान मुझे और भी सजा दे।
पर जो बिल्कुल निर्दोष है, उसे तकलीफ़ कतई न दे। मेरा पाप अपना फल सिर्फ़ मुझे ही देकर खत्म हो जाए। इसके बाद वो कुछ देर चुप रही, फिर एक लंबी सांस लेकर उफ कर उठी। हेम घबराकर उसके मुँह पर झुक गई, बोली, क्या है माँ? सुलोचना ने धीमे स्वर में कहा, कुछ नहीं बेटी, क्या सिर्फ़ तू अकेली ही है हेम? गुणी का जो चेहरा मैंने अपनी आँखों से देखा है, पत्थर को भी शायद उस पर दया आ जाती, मगर मुझे नहीं आई, और उसने हम लोगों के लिए क्या नहीं किया। किंतु इन बातों का ज़िक्र अब न करूँगी। कभी किसी भी दिन तू उसकी बात मत टालना बेटी, और न कभी उसे दुख देना। इस बात को कभी न भूलना बिटिया कि ऐसे आदमी के मन की बिथा से स्वयं भगवान के जी को दुख पहुँचता है। जो उनका धर्म है, तेरा धर्म भी वही है। ये मेरा हुक्म नहीं है हेम, ये उनका हुक्म है, जिनके हुक्म से तुम दोनों एक ही दिन मुलाकात से हमेशा के लिए एक हो गए। छी बेटी, शर्म काहे की है? जो अंतर्जामी है, जो राब के मन में छिपे बैठे हुए बात करते हैं, उनके कहने की अपेक्षा मत करो, उनकी अवज्ञा मत करो। उनका हुक्म मेरे भीतर भी बोल रहा था, पर अपने घमंड में मैंने उसे सुना अनसुना कर दिया, उसे अग्राह करके उनकी अवज्ञा की, इसीलिए आज उसका फल पा रही हूँ। पर तुम दोनों से मेरी आखिरी कहन है बेटी कि मेरे उस अन्याय को, मेरे उस पाप को हमेशा के लिए मंजूर करके मेरे दुष्कर्म को चिरस्थायी मत बनाए रखना। मानदा ने आकर कहा, माँ जी बैद आ गए। सुलोचना ने धीरे से कहा, उन्हें ले आ। हेम, तू जरा बाहर चली जा बेटी। माँ के मरने के बाद से ही हेम के रहन सहन में आश्चर्यजनक परिवर्तन दिखाई देने लगा। पास रहते हुए भी वो अपने को दिनों दिन न जाने किस सुदूर अंतराल के भीतर की ओर ढकेलती हुई चलने लगी। गुणेंद्र हमेशा का सहनशील और खामोश प्रकृति का आदमी है। इस परिवर्तन को उसने ताड़ तो लिया, परंतु खामोशी के साथ बर्दाश्त करता रहा। सहसा हेम को धर्म के अंदर क्या रस मिलने लगा सो वही जाने। उसने नाटक, उपन्यास आदि किताबें उठाकर अलग रख दी और रामायण, महाभारत, गीता और उपनिषदों के अनुवादों में अपने को पूरी तरह डुबा दिया। माँ की कसम को याद रख के उसने सफ़ेद धोती तो फिर नहीं पहनी और न कान के जड़ाऊ लटकन, हार और चूड़ियाँ ही खोली, पर वैधव्य की और सब कठोरताओं का वो श्रद्धा के साथ पालन करने लगी।
सब तरह की ज्यादतियों को छोड़कर वो सिर्फ़ एक बार अपने हाथ से बनाकर खाने लगी और घर का आवश्यक कामकाज करने के बाद जितना समय मिलता उसे धर्मचर्चा में ही बिताने लगी। यदि कभी गुणेंद्र के पास आकर बैठती भी तो थोड़ी देर रहकर ही किसी काम का बहाना बनाकर चली जाती। मानो वो उसके साथ से डरती हो। ये बात उसके इस तरह यकायक त्रस्त होकर भाग जाने से इतनी स्पष्ट हो जाती कि गुणी दंग होकर बहुत देर तक शून्य दृष्टि से जंगले के बाहर देखता हुआ स्तब्ध सा बैठा रह जाता। ज्यों ज्यों दिन बीतने लगे त्यों त्यों उसके आचार विचार के छोटे छोटे काम भी सुदृढ़ आकार धारण करने लगे। जैसे जेल के अधिकारी जेल के भीतर घेरे पर घेरा डालकर अपने कैदियों के आयतन को छोटा करते चले जाते हैं, हेम ठीक उसी तरह बड़ी सावधानी से मानो अपने हृदयवासी किसी एक गहरे अपराधी के चलने फिरने के अवकाश को दिन रात संकीर्ण करने में लग गई। एक दिन उसने अचानक कहा, गुड़ी भैया, मैं मंत्र लूँगी। गुणेंद्र ने उसके मुँह की ओर देखकर कहा, कैसा मंत्र? गुरु मंत्र? हाँ। गुणेंद्र ने हँसते हुए कहा, डरने की कोई बात नहीं है, हेम। तुम्हें आत्मरक्षा के लिए नित्य नए कवच पहनने की ज़रूरत न होगी। शायद हेम इस बात को समझ न सकी। वो कुछ देर तक गुणी के मुँह की ओर ताकती रही और फिर बोली, गुरु मंत्र की ज़रूरत नहीं है। गुणेंद्र ने कहा, है क्यों नहीं? है, पर उसके लायक अभी तुम्हारी उम्र नहीं है। इसके सिवा तुम लोगों का गुरु कौन है, सो भी मैं नहीं जानता। हेम ने कहा, उन गुरुओं से मुझे कोई मतलब नहीं। मैं तो तुमसे दीक्षा लूँगी। गुणेंद्र ने आश्चर्य के साथ कहा, मुझसे? मैं दीक्षा इच्छा क्या जानूं? और इसके सिवाय तुम हो हिंदू, मैं ठहरा ब्रह्म समाजी। हेम ने कहा, सो मैं नहीं जानती। माँ ने कहा था, जो तुम्हारा धर्म है, वही मेरा है। अच्छा गुणी भैया, इसके क्या मानी हुए? इसके क्या मानी है सो गुणेंद्र को मालूम था, पर उसे न बताकर उसने स्वाभाविक रूप से ही कहा, शायद उनका अभिप्राय ये रहा हो कि सब धर्म एक ही है। हेम ने कहा, मगर सब धर्म तो एक नहीं है। गुणेंद्र ने कुछ देर चुप रहकर कहा, हेम, इन सब बातों पर मैं दूसरों से कभी बहस नहीं करता हूँ। हेम ने कहा, पर मैं तो गैर नहीं हूँ। गुणेंद्र ने जवाब में कहा, तुम मेरी बहुत ही अपनी हो, पर तुम्हारे साथ भी मैं इस विषय में चर्चा नहीं करूँगा। हेम ने हताश भाव से एक गहरी सांस लेकर कहा, तुम न बतलाओगे तो फिर मैं कैसे जानूँगी? गुणेंद्र ने उसका मुखड़ा देखकर अनुताप के साथ कहा, तुम क्या जानना चाहती हो? हेम ने कहा, गुड़ी भैया, जिस दिन मैंने ज़बरदस्ती तुम्हारी थाली में खाया था, उस दिन तुमने मना किया था और कहा था, ये काम तुमने अच्छा नहीं किया। जिसकी जो जात है, उसे वो मानकर ही चलना चाहिए। और आज कहते हो कि सभी धर्म एक है, कौन सी बात सच है?
गुणेंद्र ने कहा, उस दिन मैंने मामूली तौर पर कह दिया था, फिर भी दोनों बातें सच हैं। जात और धर्म दोनों ही भिन्न भिन्न चीज़ें हैं। एक तो सिर्फ़ देशाचार या लोकाचार है, जो सिर्फ़ यह काल की ही चीज़ है, परंतु दूसरी यह काल और परकाल दोनों की ही चीज़ है। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि धर्म मानकर चलने से ही जात मानकर चलना हो जाता है, और ये भी नहीं कि जात मानकर चलने से धर्म मानकर चलना हो जाता है। जात नहीं मानने से कष्टों का सामना करना पड़ता है। सब उन कष्टों को नहीं सह सकते और हमेशा इसकी ज़रूरत भी नहीं होती। इसी से तुमसे उस दिन ये बात कही थी। कुछ देर मौन रहकर फिर कहने लगा, हेम, ये दोनों बातें बिल्कुल अलग हैं और मिली हुई भी है। मिली होने का मतलब ये है कि देश भेद के साथ साथ धर्म के अनेक भेद हो गए हैं। धर्म की जो मूल बात है, वो परकाल की बात है। मृत्यु ही हमारा अंत नहीं है, यही वो मूल बात है। इसी बुनियाद पर तुम हिंदू होकर खड़ी हो और मैं ब्रह्म समाजी होकर खड़ा हूँ। सभी धर्म ईश्वर को मानते हो, सो बात भी नहीं है, मगर केवल मरने से ही छुटकारा नहीं मिल जाता। इस बात को हबशियों के देश से लेकर लाल लैंड देश तक के सभी देशों के धर्म मानते हैं। मृत्यु के बाद की चिंता तुम भी करती हो, मैं भी करता हूँ। हो सकता है कि दोनों अलग अलग ढंग से सोचते हो, पर चिंता की असल चीज़ तो वही एक ही है और मरते वक्त माँ इसी भावना से तुम्हें उपदेश दे गई है। हेम बहुत देर तक चुप रहकर बोली, सिर्फ़ सोचने ही से तो काम नहीं चलता, उसका उपाय भी तो करना चाहिए। गुणेंद्र ने कहा, ज़रूर, क्यों नहीं? इस उपाय की खोज में ही तो इतना झगड़ा है, इतना विवाद है। तुम्हारे उपाय को मैं पसंद नहीं करता और मेरा तुम्हें पसंद नहीं आता। ये अनुमान की वस्तु है, प्रमाण की नहीं है, ये कह देने से भी इसकी बहस खत्म नहीं होती, झगड़ा भी तय नहीं होता। हाँ, पर अब तुम्हारा रसोई के समय हो गया है। हेम बिना कुछ कहे धीरे से उठकर चली गई। गुणेंद्र शून्य दृष्टि से शून्य की ओर देखता बैठा रहा। गुणी भैया, गुणेंद्र ने चौंक कर मुँह फेर कर कहा, क्या है हेम? हेम ने कहा, अच्छा, मैं जिस मार्ग से चल रही हूँ वो मार्ग क्या ठीक है? मैं कैसे बताऊँ हेम, ये बात तो तुम ही जान सकती हो। अगर उसमें आनंद मिलता हो, शांति मिलती हो, तो निश्चय ही वो ठीक है, पर मुझे तो कुछ भी नहीं मिलता। उसके व्यथित कंठस्वर से गुणेंद्र की आँखों में बरबस आँसू उमड़ आए। उसने उन्हें बड़े कष्ट से रोक कर आहिस्ते से कहा, तो फिर करती क्यों हो? हेम ने कहा, क्या जानू गुड़ी भैया, कोई जैसे मुझे खींचे लिए जाता है, मानो कोई जबरदस्ती करता है और मैं अपने को रोक नहीं सकती।
गुणेंद्र क्या कहे सहसा कुछ सोच नहीं सका। फिर बोला, संभव है नया नया है, इसलिए कुछ आनंद न मिलता हो। पीछे ज़रूर मिलेगा। हेम ने उत्सुक होकर पूछा, मिलेगा? ज़रूर मिलेगा। धर्म में अगर सुख शांति न मिलेगी तो फिर और किसमें मिलेगी? मैं आशीर्वाद देता हूँ, एक दिन तुम अवश्य सुखी होगी। दो दिन बाद चांदनी में खुली छत पर शीतल पाटी बिछाकर गुणेंद्र चुपचाप लेटा हुआ था। हेम आकर उसके पैरों के पास बैठ गई, बोली, तुम्हारे तलवों पर हाथ फेर दो गुड़ी भैया। गुणेंद्र ने फेर दो कहकर आँखें मीच ली। चांदनी से चमकते हुए हेम के चेहरे की तरफ़ देखने का उसने साहस नहीं किया। हेम चुपचाप तलवों पर हाथ फेरते फेरते अचानक पूछ उठी, गुणी भैया, विधवा का ब्याह होना क्या अच्छा है? गुणेंद्र ने आँखें मीचे हुए ही कहा, तुम्हारी क्या राय है? हेम ने कहा, मैं कहने नहीं आई, सुनने आई हूँ। गुणेंद्र ने कहा, तलवों पर हाथ फेरना मैं समझता हूँ उसी की भूमिका है। हेम ने स्वाभाविक स्वर से कहा, नहीं, सो बात नहीं। तुम्हारे पैरों के पास बैठते ही मुझे हाथ फेरने का लोभ हो, हो आता है। गुणेंद्र चुप रहा, अपनी जबान पर वो विश्वास न कर सका। हेम ने कहा, हाँ तो बताया नहीं। गुणेंद्र फिर भी चुप रहा। हेम ने तलवों में हल्की सी चुटकी लेकर कहा, बताओ जल्दी। गुणेंद्र ने कहा, बताता हूँ, पर पहले मेरी बात का जवाब दो। क्या तुम अपने पति को प्यार करती थी? जरा भी नहीं। ये बात कभी मेरे मन में आई तक नहीं। वहाँ की एक पैसे की चीज़ भी मैं साथ नहीं लाई। उनका दिया हुआ एक कपड़ा भी पहनकर नहीं आई। पेट में जो खाती थी, उससे चौगुना दे आई हूँ। बस यही उनके साथ मेरा संबंध था। गुणेंद्र ने कहा, मगर जो सती साध्वी होती हैं, वे अपने पति से प्रेम करती हैं। विधवा होने के बाद भी वे उसका चेहरा याद रखकर दूसरा ब्याह नहीं करती। तुम्हारी माँ की तरह वे मरते समय मन में ये भावना रखती हैं कि अपने पति के पास जाती हूँ। हेम ने कहा, मुझे तुम लोगों ने ज़बरदस्ती बांधकर ब्याह दिया था। मैं भी सती साध्वी हूँ, क्योंकि मरते समय मैं भी तुम्हारे पास जा रही हूँ, यही बात मन में रखूँगी। अच्छा गुणी भैया, मरकर क्या मैं तुम्हारे पास पहुँच सकती हूँ? उसकी बातों में जड़ता नहीं थी, लज्जा का लेश मात्र भी न था। मानो किसी और की बात कोई और कहता चला जा रहा हो। उस समय की हेम के साथ आज की हेम का मानो कोई संबंध नहीं। गुणेंद्र दंग रह गया। बताओ, तुम्हारे पास पहुँच सकती हूँ या नहीं?
गुणेंद्र ने कहा, नहीं। नहीं क्यों? गुणेंद्र ने कहा, मेरे कर्मों का फल मुझे न जाने कहाँ ले जाएगा, मैं नहीं जानता। तुम्हारे कर्मों का फल तुम्हें कहाँ ले जाएगा, सो तुम भी नहीं जानती। मैं अपने कर्म दोषों से शायद मरकर पशु हूँ, और तुम फिर शायद ब्राह्मण के घर लड़की हो, तब तुम मुझे कहाँ से पा सकती हो? कर्मफल अगर सच हो तो पति पत्नी का चिर संबंध किसी भी तरह सच नहीं हो सकता। हमारा ये काल्पनिक संबंध तो बहुत ही तुच्छ है। इतना भेद, इतनी भिन्नता, इतना ऊंच नीच तो आँखों के सामने ही देख रही हो। ये सब संभव है कर्मों का ही फल हो। इसको प्रेम का कोई भी आकर्षण मिटा नहीं सकता। इस संसार में कितने ही पाखंडी पतियों की स्त्रियाँ सती साध्वी होती हैं, उनका पति मरकर बैल हो सकता है। ये तुम्हारे ही शास्त्र में लिखा है। फिर तुम क्या चाहती हो हेम, कि उसकी सती साध्वी स्त्री अपने सारे जीवन में अच्छे कर्म करके अंत में मरकर उस बैल के साथ गाय बनकर वास करे? ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा होने पर फिर तो अच्छे और बुरे कर्मों में भेद ही नहीं रह जाएगा। स्त्री अपने भले कामों से स्वर्ग जाती है और पति हो सकता है कि जन्म जन्मांतर तक नरक ही में पड़ा रहे। हजार इच्छा करने पर भी क्या एक होने का कोई उपाय हो सकता है हेम? हेम बहुत देर तक चुपचाप विचारती रही, फिर धीरे से बोली, तो फिर सचमुच ही और कोई मिलने का रास्ता नहीं है? गुणेंद्र ने कहा, नहीं, उसकी फिर कोई जरूरत भी नहीं है। इससे तो यही अच्छा है कि तुम उस मिलन की कामना करो जो सबसे बड़ा है और जिसके पास पहुँचने के बाद और किसी के पास जाने की इच्छा नहीं होती, अर्थात जिससे सब तरह मिलने की इच्छा अपने आप में ही पूरी सार्थक हो जाती है। तुम्हारे इस मार्ग से कोई भी तुम्हें च्युत न कर सके। हमारा दिया हुआ सारा दुख एक दिन तुम्हारे लिए सार्थक हो, यही मेरा मानसिक और कायिक आशीर्वाद है। चंद्रमा के प्रकाश में हेम देख सकी कि गुणेंद्र की आँखों से टप टप आँसू झर रहे हैं। वो पैरों पर सिर रखकर प्रणाम कर और फिर धीरे धीरे उठकर चली गई। आज उसे धिक्कार के साथ सिर्फ यही अनुभव होने लगा कि मानो चिर दिनों का सुअवसर उसकी आँखों के सामने से बह गया है। हाथ बढ़ाकर वो उसे पकड़ भी न सका। हेम उसे कितना प्यार करती है, इस बात को वो गहरे विश्वास के साथ जानता था। आज उसके मुँह से साफ सुनकर भी वो किसी भी तरह अपने मन की बात को न कह सका। सुलोचना के मरने के बाद से वो अब कहता हूँ, अब कहता हूँ सोचता रहा, पर कह नहीं सका। उसे प्रायः ऐसा मालूम होता था कि मानी उसके पास कोई काली नागिन सो रही है जो हाथ बढ़ाकर छूते ही फन उठाकर खड़ी हो जाएगी। इसी से जो डर अभी तक बराबर उसके हाथ थामे हुए था, आज ऐसे मौके पर भी मानो उसी डर ने उसके हाथ बढ़ने नहीं दिए। रोज सवेरे नहाने के बाद हेम उसे प्रणाम करने आया करती थी। दूसरे दिन आते ही गुणेंद्र ने जी जान से संकोच को दूर हटाकर उससे पूछा, हेम, कल तुमने विधवा विवाह की बात क्यों पूछी थी? हेम ने कहा, एक अखबार में पढ़ी थी। गुणेंद्र ने कहा, तुम क्या उसे अच्छा समझती हो? हेम ने संक्षेप में कहा, राम राम, वो भी कोई ब्याह है? गुणेंद्र ने पूछा, क्यों नहीं? हिंदुओं को छोड़कर संसार की और सभी जातियों में विधवा विवाह होता है। हो इससे क्या? कहती हुई हेम उठकर जाने लगी। गुणेंद्र ने उसे बुलाकर कहा, और एक बात कहनी है हेम। हेम मुड़कर खड़ी हो गई और बोली, क्या? तुम्हारी उम्र कितनी है? सोलह। इतनी सी उम्र में क्या हमेशा सन्यासिनी बनी रहोगी? हेम ने मृदु मुस्कुराकर कहा तो और क्या करूँगी? जैसी मेरी तकदीर और जैसी तुम्हारी बुद्धि। गुणेंद्र कुछ देर तक हेम के चेहरे की ओर देखता रहा, फिर बोला, और क्या कोई रास्ता नहीं है? नहीं गुड़ी भैया, कोई रास्ता नहीं। इतना कहकर हेम चली गई। दिन पर दिन ज्यो ज्यो परिपूर्ण यौवन हेम के देह के कोने कोने में भरकर उद्वेलित होने लगा त्यों त्यों उसका धर्म कर्म भी मानो उस सबको अतिक्रम करके आगे बढ़ने लगा। गुणेंद्र ने सब कुछ देखा, पर वो साहस करके मुँह से कुछ कह नहीं सका। हेम के अंदर मानो एक ऐसा यंत्र था जिसके कारण सभी कोई भीतर ही भीतर उससे डरा करते थे। उसकी माँ भी उससे डरती थी और गुणी भी डरता था। इसके कई दिन बाद एक दिन गुणेंद्र कचहरी जाने की तैयारी कर रहा था। इतने में ही हेम आ गई। अलमारी खोलकर और चेक बही निकालकर वो इसे गुणेंद्र के हाथ में देती हुई बोली, लौटते वक्त बैंक से पांच सौ रुपये लेते आना। गुणेंद्र ने अच्छा कहकर चेक बही जेब में रख ली। हेम ने कहा, ठहरो, घर खर्च के लिए भी रुपए नहीं रहे, दो सौ और निकालते आना। गुणेंद्र ने आश्चर्य के साथ पूछा, फिर वे पांच सौ किस बात के लिए? हेम ने कहा, वे रुपए, कल मुझे काशी जो जाना है। गुणेंद्र कुर्सी पर बैठ गया, बोला, कल काशी जाओगी? इस बारे में किसी की राय लेना भी तुमने जरूरी नहीं समझा? हेम अप्रतिभ होकर बोली, तुम्हारी आज्ञा ले लूंगी तब जाऊंगी। गुणेंद्र ने कहा, तय कर चुकी हो, कल जाओगी, फिर आज्ञा कब लोगी? साथ कौन जाएगा? हेम ने कहा, मानदा और दरबान जाएंगे। आज रात को ही तुमसे कहना चाहती थी। कल चली जाऊं मैं गुड़ी भैया? अच्छा चली जाना, कहकर गुणेंद्र कचहरी चला गया। शाम के बाद हेम नोट और रुपए अलमारी में बंद करके गुणेंद्र के पास आई और बोली, कल जाना नहीं होगा। क्यों? आज दोपहर को महाराज के घर से तार आया था कि उसकी मां बीमार है। मैंने उसे तीन महीने की तनख्वाह देकर छुट्टी दे दी है, वो चला गया है। रसोई कौन बनाएगा? जब तक दूसरा कोई रसोईया न मिले तब तक मैं ही बनाऊंगी। गुणी भैया, अब तुम ब्याह कर लो। क्यों?
क्यों, ब्याह नहीं करोगे तो घर कौन संभालेगा? तुम्हारी देखभाल कौन करेगा? तुम? हेम हंसकर बोली, मैं क्या चिरकाल तक इस घर बार को अपने सिर उठाए रहूँगी? मुझे क्या और कोई कार्य नहीं करना है? मेरी देखभाल करना क्या कोई कार्य नहीं है? हेम ने हँसते हुए कहा, मैं तुम्हारे साथ बहस नहीं कर सकती। नहीं नहीं, ऐसा हरगिज नहीं होगा। तुम्हारे समाज में बड़ी बड़ी लड़कियाँ मिलती हैं। देखभाल कर किसी से ब्याह कर लो। मैं उसे ही घर सौंप कर काशी जाऊँगी। गुणेंद्र ने कहा, अच्छी बात है, तुम भी एक ब्याह करो, मैं भी करता हूँ। अभी अभी तक हेम हंस रही थी, एक ही क्षण में उसकी सब हँसी मानो हवा हो गई। वो गंभीर होकर बोली, राम राम, ये कैसा मज़ाक करते हो गुणी भैया? फिर कभी ऐसी बात जबान पर न लाना। गुणेंद्र से आगे कुछ न कहा गया। वो सन्न होकर उसके चेहरे की तरफ़ देखता रह गया। हेम उठकर चली गई। हेम दो महीने काशी रही, उसके बाद गुणेंद्र की बीमारी की खबर पाकर फिर कलकत्ते आ गई। अगर न आई होती तो शायद बीमारी कठिन हो जाती। उसने आकर खूब सेवा टहल करके कुछ ही दिनों में गुणेंद्र को स्वस्थ कर दिया। बाहर मूसलाधार वर्षा हो रही थी। गुणेंद्र अपनी खाट पर बैठा सामने की कांच की खिड़की से उसे देख रहा था और हेम के बारे में सोच रहा था। एक परिवर्तन उसने देखा। हेम पहले रोज आकर सवेरे गुणेंद्र को प्रणाम करती थी, पर इस बार वो नहीं आई। मानदा की मार्फत उसने हेम को बुलवाया तो उसने आकर कहा, जी जी, जप कर रही हैं। करीब दो घंटे के बाद हेम ने कमरे में आकर कहा, मुझे बुला रहे थे? गुणेंद्र ने कहा, हां, जरा बैठ जाओ। हेम ने कहा, पर अभी तो मेरा जप पूरा नहीं हुआ। दो घंटे में भी जप पूरा नहीं हुआ? दो घंटे में क्या होगा? गुरुजी ने कहा है, कम से कम दो हज़ार जप करने चाहिए। गुरु ने कहा है? कौन गुरु? हेम ने कहा, मैंने जिनसे अब की बार काशी जाकर गुरु मंत्र लिया है। गुरु काशीवासी संन्यासी हैं। उन्हें देखकर फिर संसार के झंझट में आने की इच्छा नहीं होती। अब न जाने कब फिर उनके दर्शन होंगे, यही सोचा करती हूँ। सोचती हूँ कल ही परसों काशी लौट जाऊँ। गुणेंद्र कुछ देर चुप रहकर बोला, कल परसों कैसे चली जाओगी? अभी तो मैं पूरी तरह अच्छा भी नहीं हुआ हूँ हेम। मुझे कौन देखेगा भालेगा? हेम ने अप्रतिभ होकर कहा, ये कुछ नहीं, दो चार दिन में ही तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे। कम से कम उन दो चार दिनों तक तो तुम रहोगी। अच्छी बात है, रह जाऊँगी। कहकर हेम जाने लगी तो गुणेंद्र ने फिर पास बुलाकर कहा, सुनो, कल परसों ही चली जाना, पर फिर लौट कर आओगी कब तक? अब शायद जल्दी नहीं आ सकूँगी। तुम मुझे महीने में सौ रुपया भेज दिया करना, उससे मेरा काम चल जाएगा। कम में नहीं। गुणेंद्र ने कहा, रुपए की बात नहीं है हेम, तुम्हें सौ की जगह दो सौ की ज़रूरत होगी तो भी मैं भेजूँगा, पर क्या सचमुच तुम अब लौट कर नहीं आओगी? किस लिए आऊँ अब? अगर मेरे मरने की खबर पाओगी तो आओगी।
हेम ने व्यथित होकर कहा, ऐसा क्यों कह रहे हो गुणी भैया? गुणेंद्र ने कहा, कौन कह सकता है हेम, कब किसका अंत हो जाए? इसलिए ऐसा समय आने के पहले ही बता देना ठीक है। मेरी वसीयत में तुम्हारे लिए रुपए देने की व्यवस्था रहेगी और ये मकान भी तुम्हारे लिए ही होगा। अगर तुम कभी यहाँ आओ तो इसी मकान में इसी कमरे में सोना। बस, इतना ही मेरा तुमसे अनुरोध है। हेम कोई बात कहना चाहती थी, पर उसे मन ही में पीकर बोली, मैं कहती हूँ गुणी भैया, तुम्हें इस बात का डर नहीं है। अभी तुम में जरा कमज़ोरी है, इसीलिए ये सब बातें सूझ रही हैं। शायद यही होगा, कहकर गुणेंद्र बाहर की वर्षा की ओर देखने लगा। हेम विषाद से भरे चेहरे को लेकर बाहर चली गई। शाम हो जाने के कुछ देर बाद दरवाजे से गुणेंद्र के कमरे में अंधेरा देखकर हेम ने गुस्सा होकर ज़ोर से पुकारा, नंदा, बाबू के कमरे में बत्ती क्यों नहीं जलाई? गुणेंद्र ने भीतर से कहा, मैंने मना कर दिया था। नंदा दौड़ा आया। उससे क्षमादान जला लाने के लिए कहकर हेम अंधेरे घर में प्रविष्ट हुई और अंदाज से गुणेंद्र के पायते खाट पर जाकर बैठ गई। नंदा क्षमादान जलाकर टेबल पर रख गया। हेम ने गुणेंद्र के पैरों पर हाथ रखे ही थे कि उसने पैर हटा लिए। हेम ने व्यथित होकर पूछा, तुम अब मुझे पैर नहीं छूने दोगे? गुणेंद्र ने कहा, ज़रूरत क्या है हेम? तुम्हारे गुरु की शायद मनाई हो। हेम समझ गई कि अब की काशी से आने के बाद उसने पैर नहीं छुए। इसी को लक्ष्य करके गुणी ऐसा कह रहा है, मगर वो कोई जवाब नहीं दे सकी, चुप बैठी रही। कुछ देर बाद बोली, गुणी भैया, तुम मुझसे नाराज़ हो गए हो? मैं क्या किसी दिन तुमसे नाराज़ हुआ हूँ? हेम तत्क्षण अनुतप्त हो उठी, बोली, और कभी तो नहीं हुए, लेकिन आज ये सब बातें क्यों कह रहे थे? कौन सी बात है? वसीयत की बात, और भी कितनी ही बातें। मैं कहती हूँ गुणी भैया, तुम अच्छे हो जाओगे, घबराओ मत। गुणेंद्र ने जरा मुस्कुराते हुए कहा अच्छा ना होऊँगा, क्या मैं इसीलिए इतना घबराता हूँ? तुम क्या यही समझती हो? हेमरोवासी होकर बोली, तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ गुणी भैया, तुम ये सब बातें ना कहो। तुम यदि अच्छी ना होगे तो मैं कैसे जीऊँगी? और तुम्हारे चले जाने पर मैं कैसे जीऊँगा? इसलिए अगर मैं तुम्हें पकड़ रखूँ, जाने न दूँ? हेम कुछ देर चुप रहकर बोली, मुझे रोक रखने से तुम्हें फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा? आगे गुणी से और कुछ न कहा गया। वो निस्तब्ध हो रहा। बाहर वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें खिड़की पर पड़ रही थी। यकायक ज़ोर की हवा आई और उसने झटके से खुली हुई खिड़की में से आकर शैया के पास का शमादान बुझा देने की तैयारी की। नीचे नौकरों का स्पष्ट शोरगुल सुनाई देने लगा। फिर भी दोनों चुपचाप बैठे रहे।
गुणेंद्र बचपन से ही अत्यंत आत्माभिमानी और संयमी था। अपने धैर्य का बाँध उसने खूब मजबूती से बनाया था। परंतु सुलोचना के अंतिम आशीर्वचन उसी दिन से उस बाँध की नींव में चूहे की तरह घुसकर बराबर बिल खोदते आ रहे थे और उनमें नदी का पानी घुस घुसकर लंबे लंबे दरार बनाता चला जा रहा था। कब किस समय ये सब सारा का सारा ढह जाएगा, इसका कोई ठीक नहीं था। उन्मत्त बाह्य प्रकृति की ओर देखकर एक बार उसने शुरू से लेकर अंत तक सारी बातों पर दृष्टिपात करना चाहा, परंतु उसके रुग्ण शरीर और कमज़ोर दिमाग ने उसे कोई भी बात परिष्कृत रूप में न समझने दी। हेम सहसा बोल उठी, गुणी भैया, चुप क्यों हो गए? क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं कुछ नहीं, वो बात तुमसे कहने की नहीं है, तुम समझ नहीं सकोगी। पर अगर किसी दिन तुम्हारी मति बदले और तब तक भी मैं अगर जीता रहूँ तो। हेम जरा सरक कर बैठ गई, बोली, मैं सब समझती हूँ। हायरी तकदीर, जो रक्षक है वही भक्षक बनता है। अंत में तुम ही मुझे दुर्गति की ओर खींच ले जाना चाहते हो। गुणेंद्र अब तक एक मोटे तकिए के सहारे बैठा था। उसकी आँखें जल उठी। सीधा होकर बैठ गया, बोला, छी, हेम समझकर बात कहो, ये तुम क्या कह रही हो? हेम बिजली की तरह उठ खड़ी हुई, बोली, समझकर ही कह रही हूँ। तुम जो कुछ घुमा फिराकर कहना चाहते हो वही मैं साफ़ तुम्हारे मुँह के सामने ही कहती हूँ। तुम मुझे नष्ट करना चाहते हो। विधवा का ब्याह कैसा गुणी भैया? मैं इतनी नादान नहीं हूँ जो धर्म को जानकर भी अधर्म की ओर पैर बढ़ाऊं। मैं तुम्हारे रुपए नहीं चाहती, तुम्हारा आश्रय नहीं चाहती, कुछ नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा। मैं अपनी ससुराल के घर लौटकर आँगन बुहार कर पेट भर लूँगी, वो भी मेरे लिए अच्छा है। पर तुम्हारे इस ऐश्वर्य की मुझे ज़रूरत नहीं है। मेरी ऐसी कुमति न हो। उस दिन तुम्हारी बुद्धि कहाँ गई थी? उस दिन इसी तरह क्यों नहीं कह सके? गुणेंद्र उसी तरह स्थिर बैठा रहा। बोला, हेम, मुझसे कसूर हुआ, मुझे माफ़ करो, मैं पीड़ित हूँ। इस बात को भी तो एक बार सोचो। सोच लिया, माफ़ तो आज नहीं दो दिन बाद करूँगी ही, पर अब तुम्हारे साथ संबंध नहीं रख सकूँगी। कल मैं वहीं लौट जाऊँगी जहाँ से दर्प के साथ यहाँ चली आई थी, और जैसे बनेगा वहीं पड़ी रहूँगी। सोचूँगी वही मेरी काशी है, वही मेरा बैकुंठ है। तुम भी मुझे माफ़ करो गुणी भैया, मैं जाती हूँ। हेम चली गई। गुणेंद्र वैसा ही सीधा बैठा रहा जैसे बिजली का मारा ताड़ वृक्ष। उसी तरह जिस तरह भीतर से जला हुआ कबंध खड़ा रहता है, उसमें पड़े रहने की शक्ति भी मानो नहीं रही। फिर दुर्गा पूजा आई। खूब सवेरे उठकर जंगल के पास चुपचाप खड़ी हुई हेम पूर्व की अरुण रक्त छटा की ओर देख रही थी।
मोहल्ले ही में कहीं नौबत बज रही थी। उसका राग शरद की संपूर्ण करुणा के साथ मिलकर उसके सारे शरीर में धीरे धीरे संचारित हो रहा था। अज्ञात दशा में उसकी आँखों से आँसू बहने लगे। कितने दिन हो गए उसे गुणेंद्र की कोई खबर नहीं मिली। वो मन ही मन सोचने लगी, कौन जाने मेरे गुणी भैया कहाँ होंगे, कैसे होंगे। कलकत्ते से आते वक्त गुणेंद्र ने रोते हुए कहा था, हेम, और दो दिन रह जाओ, नाराज़ होकर मत जाओ। अभिमानी के आंसुओं की कीमत तब तो उसने कुछ नहीं समझी। उस दिन बीमारी की हालत में इतनी कमज़ोरी होने पर भी गुणेंद्र नीचे सड़क तक उतर आया था और बोला था, हेम, तुम्हारा मन अभी स्वाभाविक अवस्था में नहीं है, किसी भी कारण से विकृत हो गया है, इसलिए मेरा कहना है कि लौटकर कम से कम एक दिन के लिए और रह जाओ। मगर हेम ने एक न सुनी, गाड़ी पर जा बैठी। गुणेंद्र ने गाड़ी की खिड़की के पास आकर आखिरी विनती तक की थी, हेम, संभव है कि तुम्हारा ये व्यवहार हमेशा के लिए तुम्हारे ही मन में कांटे की तरह चुभता रहे। मैं अपने लिए नहीं कह रहा हेम, तुम्हारे खुद के ही लिए कह रहा हूँ। आज भर के लिए गाड़ी से उतर आओ। इसके उत्तर में हेम ने कोचवान से गाड़ी हाँकने के लिए कह दिया था। सोचते सोचते हेम लौटकर अपने बिस्तर पर जा पड़ रही और बहुत देर तक रोते रोते उसने अपने सारे बाल भिगो लिए। अंत में उसे नींद आ गई। इतना दुख करने की एक वजह भी हो गई थी। तीर्थ जाने के लिए कल उसने नौकरानी भेजकर मुनीम से पचास रुपये मंगवाए। मुनीम ने उसे ये कहकर वापस कर दिया कि बिना छोटे बाबू के हुक्म के मैं रुपए नहीं दे सकता। हेम अपने देवर के साथ बोलती न थी। उसने किवाड़ की ओट में खड़े होकर कहा, लाला जी, मेरे मंगाने पर क्या मुनीम जी पचास रुपये भी मुझे नहीं दे सकते थे? देवर ने जवाब दिया, नहीं, आपको सिर्फ़ खाने पहनने का हक है, रुपए नहीं पा सकती। हेम ने कहा, क्या हक है और क्या नहीं, ये मैं जानती हूँ लाला जी। तुम्हारे साथ रुपए पैसे के लिए मामला मुकदमा करने की मुझमें जरा भी प्रवृत्ति नहीं है, मगर मुझे तुम इतना बेबस मत समझो। तुम देना चाहो दे दो, नहीं तो कहे देती हूँ तुमसे। रुपयों का ही अगर कोई ज़ोर हो तो दुश्मनी करके मैं तुम्हारे घर की एक एक ईंट उखड़वा कर गंगा जी में बहवा दूँगी। इसके कुछ देर बाद ही रुपया पहुँचे, पर हेम ने लिए नहीं। मारे गुस्से के आँगन में फेंक दिए और घर में आकर किवाड़ देकर वो पड़ रही। तमाम दिन कुछ खाया पिया नहीं, उठी तक नहीं, भीतर ही भीतर किसी को याद कर कर के रोने लगी। सवेरे जबकि सात बज गए तब हेम की नींद खुली। नहा धोकर संध्या करने बैठी ही थी कि इतने में नौकरानी ने आकर खबर दी, बहू जी तुम्हारे भैया के यहाँ से चार पाँच जने सौगात लेकर आए हैं। ये बात खत्म भी न कर पाई थी कि मानदा ने आकर प्रणाम किया। मानदा का मुँह देखते ही वो सब कुछ भूल गई और गले से लगकर बच्चों की तरह रोने लगी। कल से ही उसकी आँखों के आँसू सूख नहीं रहे थे। आज सहसा मानदा को पाकर उसके करीब साल भर से रुके हुए आंसुओं ने बाढ़ की तरह निकलकर मानो सब कुछ बहा दिया। मानदा को अपने कमरे में खींच ले जाकर उसने कहा, गुड़ी भैया ने क्या चिट्ठी लिख दी है? मुझे दे। मानदा ने कहा, चिट्ठी तो उन्होंने नहीं दी। हेम को मानो विश्वास नहीं हुआ। बोली, नहीं दी? मानदा ने कहा, नहीं जी जी, उनसे क्या उठा बैठा जाता है जो चिट्ठी लिखते? हेम का चेहरा फक पड़ गया। अपने को संभालते हुए बड़ी मुश्किल से उसने पूछा, उठ बैठ नहीं सकते? क्या हो गया है उनको? तुमको क्या कुछ मालूम ही नहीं? नहीं तो तू बता। क्या बताऊँ जीजी? कहकर मानदा रोने लगी। हेम ने रूखे स्वर में कहा, रोना पीछे पहले बता तो। उसने रोते हुए कहा, क्या बताऊँ जीजी, तुम्हारे चले आने के दूसरे दिन से ही फिर ज्वर आने लगा। अच्छे हो गए और फिर बुखार आने लगा। फिर अच्छे हो जाते हैं, फिर बुखार आ जाता है। वापस जाकर देख भी सकूँगी या नहीं, इसका भी भरोसा नहीं है। हेम ने कहा, और क्या हाल है? मानदा कहने लगी, हाल की मत पूछो जीजी, बीमारी की खबर पाकर बर्धमान से या न जाने कहाँ से कोई मौसी आई, फिर मौसा आए, उसके बाद मौसेरे भाई, बहू, बहन, बहनोई सब आधम के, कोई बाकी नहीं रहा, घर में अब जगह भी नहीं रही है। मैं सबको विदा कर दूँगी। हाँ फिर? सब खा रहे हैं, पी रहे हैं, मौज कर रहे हैं। बाबू ऊपर पड़े रहते हैं, न कोई डॉक्टर आता है, न वैद्य, न दवा दारू, न पथ्य पानी। सुना है हवा बदलने से लाभ होगा, पर ले कौन जाए? हेम ने कहा, तुम सब के सब क्या कर रहे थे? नंदा क्यों नहीं ले गए? मानदा ने तकदीर पर हाथ दे मारा, कहा, बाबू का वही सबसे पुराना नौकर था, परंतु मौसा जी के लड़के अभय ने उसे भी मारपीट कर भगा दिया। छोकरा शराब भी पीता है किसी किसी दिन घर आकर ऐसा ऊधम मचाता है कि भय से कोई बाहर नहीं निकल सकता। उससे बाबू तक डरते हैं। हेम ने कुछ देर चुप रहकर कहा, एक बात सच सच बताना बहन, मेरे गुणी भैया क्या बचेंगे नहीं? मानदा ने कहा, क्यों नहीं बचेंगे जीजी? चलकर दिखाओ भलाओ, कोशिश करो, ज़रूर अच्छे हो जाएँगे। वैसे ही और डाल रखने से कितने दिन जिएँगे? हेम मिनट भर के लिए आँखें बंद कर बैठी रही। उसके बाद उठ खड़ी हो बोली, मानदा, तुम्हारे पास वापस जाने के लिए रुपए हैं? हैं हैं क्यों नहीं? तुम तो जानती ही हो जीजी, बाबू एक की ज़रूरत हो तो दस देकर भेजते हैं, रुपए मेरे ही पास है। ये कहकर उसने आंचल में बंधे हुए नोट दिखाए। हेम ने पूछा, कब जाओगी? कल? मानदा ने कहा, हाँ जीजी, कल ही जाना होगा। उनके पास मैं ही तो एक पुरानी दासी हूँ, और तो सब नए हैं, कोई टिक थोड़े ही पाता है। जैसी मौसी वैसा ही उनका लड़का और वैसे ही उनकी बेटी बहू। विधाता ने मानो खास तौर से फरमाइश देकर उन्हें एक ही सांचे में ढलवाया है। मेरे तो बड़े कड़े प्राण हैं, इसी से अब तक टिकी हुई हूँ। छोकरा अभय एक दिन मुझे भी मारने आया था। बाबू के लिए कहता है कि मर जाएँ तो आफत टले।
हेम की आँखों से चिंगारियाँ सी निकलने लगी। बोली, मुझे पहुँचने तो दे। आज स्टीमर कब छूटता है मालूम है तुझे? मानदा ने कहा, घंटे भर बाद ही छूटेगा। मैं आते वक्त पूछती आई हूँ। तो चल, इसी से चलूँगी। तू गाड़ी बुला ला। तुम आज ही चलोगी जीजी? आज तो दिन अच्छा नहीं है। अच्छा दिन है, देरी मत कर, गाड़ी बुला ला। उसी दिन शाम को अभय को थाली परोसकर मां पास बैठी हुई उससे और भी दो पूड़ी खा लेने का अनुरोध कर रही थी। बगल में ही ऊपर जाने की सीढ़ी थी। अपरिचित हेम को देखते ही आश्चर्य में आकर मौसी ने प्रश्न किया, कौन हो तुम बेटी? मैं परदेशी हूँ, कहकर हेम सीधी ऊपर चली गई। अभय उसके अपूर्व रूप की ओर भेड़िए की तरह घूरता रह गया। हेम ने गुणेंद्र के कमरे में जाकर देखा, वो दीवार की तरफ़ मुँह किए लेटा हुआ है, जाग रहा है या सो रहा है कुछ समझ न सकी। सिराहने के पास चाबियों का गुच्छा पड़ा था। हेम ने सबसे पहले उसे उठाकर अपने आंचल में बाँध लिया। टेबल पर दो तीन रीति दवाओं की शीशियाँ पड़ी थीं। उठाकर देखी, लेबल पर पंद्रह दिन पहले की तारीख पड़ी है। साफ़ साफ़ सब बातें समझ में आ गईं। इसके बाद लोहे का संदूक खोलकर चेक बही निकाल के जब वो व्यवहत अंशों की दस्तखत मिलाकर परीक्षा कर रही थी, तब मौसिया पहुँची। देखती ही दंग हो गई। चिल्लाकर बोली, कौन हो तुम जो संदूक खोल रही हो? हेम ने कहा, चिल्लाती क्यों हो? उनकी नींद खुल जाएगी। मौसी ने और भी चिल्लाकर कहा, हाँ, चिल्लाती क्यों हो? गुणेंद्र जाग रहा था। उसने करवट बदली। हेम ने कहा, मैं नहीं खोलूँगी तो और कौन खोलेगा? तुम? गुणेंद्र देख रहा था। दोनों में से किसी ने उधर ध्यान नहीं दिया। मौसी आपे से बाहर हो गई। गुणेंद्र ने धीरे से कहा, हेम, कब आई तुम? अभी आ रही हूँ। इन्हें समझा दो कि तुम्हारी तिजोरी खोलने के कारण किसी बाहरी आदमी को कमरे में आकर शोरगुल न करना चाहिए। ये सब कुछ मेरा है। इस बात को अच्छी तरह समझाकर इन्हें यहाँ से जाने के लिए कह दो। गुणेंद्र सब समझ गया। उसके बाद हंसकर बोला, जान पड़ता है, उसी नाते से इतने दिनों बाद संदूक खोलने आई हो? हेम ने चेक के पन्ने गिनते हुए कहा, हाँ। मौसी ने कहा, ये कौन है गुणी? मेरी बहन। जवाब सुनकर हेम सहर उठी। उसके बाद आँख उठाकर उसने एक बार गुणेंद्र के मुँह की तरफ़ देखा, फिर सिर नीचा कर लिया। मौसी ने कहा, कैसे? अब तक तो मैंने नहीं सुना था। कैसी बहन है? गुणेंद्र ने इस बात का संक्षेप में जवाब दिया, नाराज़ होकर चली गई थी। सब कुछ उसी का है मौसी। मौसी ने विश्वास नहीं किया और उनकी समझ में भी कुछ नहीं आया। वे चुपचाप नीचे चली गई। उनके चले जाने पर गुणेंद्र ने हेम की ओर अच्छी तरह बिना देखे ही कहा, मरते वक्त अचानक ये ख्याल कैसे मन में आ गया? पर यह कहने के बाद ही उसका चेहरा देखकर वो डर गया। हेम का चेहरा फक पड़ गया था। मानो वो अकस्मात किसी क्रुद्ध तपस्वी के अभिशाप से एक क्षण में ही पाषाण बन गई थी। गुणेंद्र ने डरते डरते बुलाया, हेम। हेम ने कोई जवाब नहीं दिया, हिली डुली भी नहीं, एक टक ज़मीन की तरफ़ देखती हुई बैठी रही। गुणेंद्र ने अत्यंत व्याकुल होकर बुलाया, हेम, बात सुनो। हेम ने उसके उत्तर में एक गहरी सांस ले ली और स्थिर हो ज्यों की त्यों बैठी रही। गुणेंद्र खाट पर किसी तरह उठकर बैठ गया। उसके बाद खाट से उतरकर धीरे धीरे बड़ी मुश्किल से हेम के सामने आकर खड़ा हो गया। उसका सामने आना था कि हेम औंधी होकर उसके पैरों पर गिर पड़ी और पैरों में अपना मुँह छिपाकर रोने लगी। बिना कसूर के मुझे सब कोई सजा देते परंतु तुम भी दोगे। ऐसा मैंने स्वप्न में भी न सोचा था। गुणेंद्र चुप रहा। सावन के आकाश भरे बादलों की तरह काले बालों ने उसके पैर ढक रखे थे। उसकी तरफ़ देखता हुआ वो कुछ देर तक यों ही चुपचाप खड़ा रहा। उसके बाद आहिस्ते से बैठ गया और हेम के माथे पर दाहिना हाथ रखकर शांत स्वर से कहने लगा, तुम्हें सजा क्या दूँगा हेम? मुझे तुमने प्यार किया था, इसलिए मैं अपने को भी सजा नहीं दे सका। ये सजा नहीं है बहन। चार वर्ष के घोर दुख के बाद मरने से पहले मुझे शांति मिली है और अंत समय मैं उस दुर्लभ वस्तु को तुम्हें दे जाऊँगा। चलो, हम काशी चलें। हेम मुँह छुपाकर रोती रही और बोली, चलो, पर क्या यही तुम्हारी अंतिम आज्ञा है? इसे मैं सह सकूँगी? गुणेंद्र ने कहा, ज़रूर सह सकोगी। जब तुम ये समझोगी कि प्रेम को महामहिमान्वित करने के लिए विच्छेद ने सिर्फ़ तुम जैसी अतुल ऐश्वर्यशालिनी के द्वार पर ही आकर हमेशा हाथ पसारे हैं। वो अल्प प्राण शुद्र प्रेम की झोपड़ी में अवज्ञा से नहीं गया है, तब तुम सह सकोगी। जब तुम समझोगी कि अमृत वासना ही महत प्रेम की प्राण है, इसी के द्वारा ही वो अमृतत्व प्राप्त करके युग युग में कितने काव्य, कितनी मिठास, कितने अमूल्य आँसू संचित करके रख जाता है। जब इस बात को तुम निसंशय अनुभव कर सकोगी कि क्यों राधा का शतवर्ष व्यापी विरह वैष्णवों का प्राण है, क्यों वो प्रेम मिलने के अभाव में ही सुसंपूर्ण और व्यथा में ही मधुर है, तब तुम सह सकोगी हेम। उठकर बैठो, चलो, आज ही हम काशी चलें। जो थोड़े से दिन और बाकी हैं, उन दिनों की अंतिम सेवा तुम्हारे भगवान के आशीर्वाद से अक्षय होकर तुम्हें जीवन भर सुमार्ग में शांति रखेगी। अभी आप सुन रहे थे शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की लिखी कहानी, पथ निर्देश, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।